Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. The immortal warrior chapter पाँच सौ इक्यानवे टू छह सौ। अतीत में एक बार चेन शियाओवान ने सपना देखा था कि वह भविष्य में बहुत अमीर होगी, लेकिन उसने कभी यह सोचने की हिम्मत नहीं की कि करोड़ों या अरबों को पॉकेट मनी माना जा सकता है। राशि उससे बहुत दूर थी। युआन पॉकेट मनी के रूप में देगा। इसने उसे इतना डरा दिया कि उसका सुंदर चेहरा लगभग डर के मारे उसका रंग उड़ गया और उसने अपनी ही लार से दम घुटने से लगभग दम तोड़ दिया। बहुत देर के बाद ही उसने एक प्यारी सी मुस्कान बिखेरी और बोली, ऐसे लापरवाही से मत बोलो भाई। इतने पैसे की तो बात ही छोड़ो कि सोचने की हिम्मत ही नहीं होती। अगर तुम मुझे इतना पैसा दोगे तो भी मुझे नहीं लगता कि मैं चिंता से सो पाऊंगा। मुझमें इसे स्वीकार करने का साहस नहीं है। यदि आप अपना पैसा खर्च करने के लिए कहीं और नहीं हैं तो बस दान करें। आजकल बहुत से अमीर लोग हैं, लेकिन उससे भी ज्यादा गरीब हैं। मैंने बहुत से गली के बच्चों को गोद लिया और एक धर्मार्थ कोष स्थापित करने के लिए स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल की भी मदद की। इस तथ्य के बावजूद कि प्रयास बाल्टी में एक बूंद की तरह है, मैं भविष्य में इसके लिए प्रयास करना जारी रखूंगा। महान चेन शियाओवान ने संतोष के साथ सिर हिलाया और अपनी आंखों में प्रशंसा को छुपा नहीं सकी। जिस दौरान वे कॉफी की चुस्कियां ले रहे थे और मस्ती से बातें कर रहे थे, उसी दौरान एक खूबसूरत लड़की कैफे के सामने के दरवाजे से गुजरी। वह एक काले रंग का मार्शल आर्ट प्रशिक्षण सूट पहन रही थी और उसके पीछे काले सूट में दो अच्छी तरह से तैयार महिलाएं थीं। हाय बॉस, कुवाको यामामोटो का अभिवादन किया जब वह तांग जिउ के सामने आई और झुकते हुए उसे पहले कप दिया। उसके पीछे दो महिलाओं ने एक घुटने पर घुटने टेके, अपना सिर नीचे कर लिया और कुछ नहीं बोली। धनुष, जिसकी पीठ कैफे के सामने के दरवाजे के खिलाफ थी, कुवाको की आवाज सुनकर अपना सिर घुमा लिया। जब उसने अपने पीछे दो महिलाओं की हरकत देखी तो वह तुरंत भौचक्का हो गया और गहरी आवाज में बोला, उठो। जिस क्षण कुवाको ने बात की, चेन शियाओवान ने भी उसकी ओर देखा और कुवाको के चेहरे को स्पष्ट रूप से देखने के बाद उसकी सुंदर आंखें अचानक चौड़ी आंखों से घूरने लगीं। उसके चेहरे पर एक अविश्वास का भाव था क्योंकि वह अचानक सोफे से कूद गई और बेचैन दिखी। चेन शियाओवान की असामान्य प्रतिक्रिया को धनुष ने पकड़ लिया क्योंकि वह अंदर से कुछ अजीब महसूस कर रहा था। फिर भी उसने अभी भी कुवाको को देखा और कहा, आप भी जानते हैं कि मुझे कभी भी लोगों का मेरे सामने बहुत अधिक अकड़ना पसंद नहीं है। अपने अधीनस्थों को रोकें और उन्हें निर्देश दें कि जब भी वे मुझसे मिलें तो अपने घुटने टेकने के रवैये को बदल दें। उसकी बातें सुनकर कुवाको अचंभित रह गई क्योंकि उसके चेहरे पर एक श्रद्धापूर्ण भाव छा गया था। उसने जल्दी से एक सम्मानजनक अभिव्यक्ति के साथ उत्तर दिया, समझ गई।
यह अधीनस्थ उन्हें अच्छी तरह सिखाएगा। धनुष ने जवाब में सिर हिलाया और उठकर चेन शियाओवान को अपनी तरफ खींच लिया। उसके बगल में बैठने के बाद उसने कुवाको को सीट लेने के लिए इशारा करते हुए सामने सोफे की ओर इशारा किया। इस बार हालांकि कुवाको ने चालाकी से काम लिया और तुरंत अपने मातहतों को अगले सोफे पर बैठने का निर्देश दिया। ठीक है, अब बोलो। आपने मुझे कुछ देने के लिए अचानक जापान छोड़ दिया। यह वास्तव में क्या है? शिव के सामने लाए गए सूटकेस को रखते हुए कुवाको ने सम्मानपूर्वक कहा, यह कुछ ऐसा है जो मेरे लोगों ने कुछ खोजकर्ताओं से छीन लिया है, बॉस। खोजकर्ताओं की उस टीम ने विदेशों में एक बहुत ही सक्षम भाड़े के समूह को काम पर रखा और एक आश्चर्यजनक फसल प्राप्त की। और यह वस्तु फसल की अब तक की सबसे महत्वपूर्ण वस्तु है। मुझे लगा कि यह वस्तु विशेष रूप से उल्लेखनीय है, इसलिए मैं तुरंत इसे आपके सामने पेश करने के लिए दौड़ पड़ा। तांग जिउ ने जवाब में सिर हिलाया और धीरे से सूटकेस खोला। यह है। मानसिक रूप से मजबूत होने के बावजूद धनुष सूटकेस के अंदर की वस्तु को देखकर अपनी हांफने से नहीं रोक सका। वह अमर लोक में एक सर्वोच्च था और उसने एक बार अनगिनत कीमती वस्तुओं को प्राप्त किया था, लेकिन अमर दुनिया में सबसे कीमती खजाने भी उसे इतना हैरान नहीं कर सके। क्रोनो क्रिस्टल। शिव को अभी किस वस्तु की सबसे अधिक आवश्यकता थी? यह स्वाभाविक रूप से क्रोनो क्रिस्टल था, क्योंकि यह उनके शिष्य गु को ठीक करने के लिए आवश्यक खजाने में से एक था या नर। उसने सोचा कि एक बार उसकी ताकत पर्याप्त रूप से दुर्जेय हो जाने पर उसे शायद आसपास के स्टार क्षेत्रों में से एक की यात्रा करने की आवश्यकता होगी। और उसे यह वस्तु किसी भी कीमत पर प्राप्त करनी थी, भले ही उसे बहुत अधिक खतरनाक स्थानों पर जाना पड़े। किसने सोचा होगा कि लंबे समय से प्रतीक्षित क्रोनो क्रिस्टल अब उसके सामने है? और सबसे अविश्वसनीय बात यह थी कि यह क्रोनो क्रिस्टल कुवाको द्वारा भेजा गया था। अचानक धनुष ने अपना सिर उठाया, कुवाको को देखा और डूबती हुई आवाज से पूछा, आपको यह वस्तु कैसे और कहां से मिली? कुवाको ने सम्मानपूर्वक कहा, हमें यह अल्प्स पर्वत श्रृंखला में मिला है। उस अभियान दल द्वारा किराए पर लिए गए भाड़े के समूह में दो लोग मेरे यामामोटो हाउस द्वारा तैयार की गई कुलीन प्रतिभाएं थीं। और सौभाग्य से ऐसा हुआ कि ये दोनों व्यक्ति कुछ महीने पहले परिवार में वापस आ गए और मुझसे मिले। मैंने उन्हें नियंत्रित किया और उन्हें अपना विश्वसनीय अधीनस्थ बना लिया। इसलिए उन्होंने अभियान के उद्देश्य की सूचना दी। इसने मुझे काफी दिलचस्पी दी और अंत में इस फसल को प्राप्त करने में मदद करने के लिए बहुत से लोगों को भेजा। आल्प्स पर्वत श्रृंखला। जियो के चेहरे पर एक दृढ़ अभिव्यक्ति दिखाई दी, क्योंकि उसने वहां एक यात्रा करने का फैसला किया। आखिरकार क्रोनो क्रिस्टल के वहां दिखाई देने का मतलब था कि वह जगह अपने आप में असाधारण थी। इस समय कुवाको के प्रति उनका दृष्टिकोण, जो मूल रूप से उनके लिए केवल एक शतरंज का मोहरा था, अब बदल गया, क्योंकि वह वास्तव में उनके प्रति आभारी थे। उसने उसकी आत्मा पर शासन किया, फिर भी उस व्यक्ति ने स्वयं उसका हृदय से पालन किया और उसे इतना महत्वपूर्ण खजाना भी दिया। इससे पता चला कि वह बहुत विश्वसनीय और अच्छी थी, असाधारण रूप से अच्छी थी। सूटकेस को बंद करते हुए धनुष ने बिना किसी की नजर में आए अपनी इंटरस्पेशियल रिंग से औषधीय गोलियों की दो बोतलें निकाली। फिर उसने कहा, अंदर की वस्तुएं तुम्हारे प्रतिफल हैं।
आपने इस बार बहुत अच्छा काम किया, जिससे मुझे बहुत संतुष्टि मिली। यह वस्तु दूसरों की दृष्टि में केवल एक स्फटिक पत्थर हो सकती है, लेकिन मेरी दृष्टि में यह सबसे अच्छा खजाना है। जहाँ तक आपकी बात है, शंघाई में कुछ दिन और रुकें। और मैं बाद में आपका अनुसरण करने और आपकी सहायता करने के लिए दस विशेषज्ञों को नियुक्त करूँगा। दस विशेषज्ञ? कुवाको तुरंत उत्तेजित हो गया। हालाँकि वह नहीं जानती थी कि उन बोतलों में किस तरह का इनाम है, ये दस विशेषज्ञ उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। उसने उन पुरुषों और महिलाओं को धनुष के अधीन देखा था, क्योंकि उनमें से हर एक के पास बहुत ही ज़बरदस्त ताकत थी, कई लोग खुद सहित उससे मुकाबला करने में सक्षम नहीं थे। यह समय सत्ता और अधिकार के लिए उसके परिवार के सदस्यों के बीच तीव्र संघर्षों और लड़ाइयों का क्षण था। धनुष से सोल रूलिंग स्पेल प्रदान किए जाने और इस जादू के तहत दूसरों के जीवन और मृत्यु को नियंत्रित करने में सक्षम होने के बावजूद फिर भी उसने महसूस किया कि उसके अधीन सच्चे विशेषज्ञों की संख्या बहुत कम थी। उन दस विशेषज्ञों की मदद से उसे विश्वास था कि वह जल्द ही अपने सदन में स्थिति को स्पष्ट कर पाएगी और नई पीढ़ी की नेता बन जाएगी, साथ ही परिवार के मुखिया की पहली उत्तराधिकारी भी बनेगी। धन्यवाद मालिक कुवाको यामामोटो ने उसे धन्यवाद दिया, एक कृतज्ञता जो उसके दिल से निकली। तांग जियो ने अपना सिर हिलाया। वह क्रोनो क्रिस्टल प्राप्त करने के तुरंत बाद जिंगमेन द्वीप पर जाना चाहता था। हालाँकि कुवाको अभी अभी शंघाई आया था और उसके साथ चेन शियाओवान भी था, इस प्रकार अब जाना काफ़ी अनुचित होगा। उसे और तौलने के बाद उसने भी महसूस किया कि उसे इतना चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पहले ही देर हो चुकी थी। जिंगमेन द्वीप के लिए रवाना होने से पहले उसके लिए कल तक इंतज़ार करना ठीक रहेगा। क्रोनो क्रिस्टल के साथ कुछ समय बिताने के बाद धनुष ने फिर इसे गुप्त रूप से अपनी इंटरस्पेशियल रिंग में भर दिया। फिर उसने अपनी आँखें गूँगी, ज़ुबान से बंधी चेन शियाओवान की ओर घुमाई और कहा, बहन शियाओवान, तुमने कुवाको को देखने के बाद से अस्वाभाविक व्यवहार करना शुरू कर दिया। क्या बात क्या बात? चेन शियाओवान ने धनुष और कुवाको यामामोटो के बीच की बातचीत भी नहीं सुनी। उसका दिल पूरी तरह से तूफानी लहरों में डूबा हुआ था, क्योंकि उसने कभी भी यह उम्मीद नहीं की थी कि धनुष द्वारा उल्लिखित अधीनस्थ वास्तव में कुवाको यामामोटो होगा। इस समय वह ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसकी बाह को छूने के बाद सपने से जगाया है। वह एकाएक उठ खड़ी हुई और बोली, भैया, क्या क्या है? एह, वास्तव में आपको क्या हुआ है? बहन जियाओवन तांग जियो की भौहें तन गईं। जब आपने कुवाको को देखा तो ऐसा लग रहा था जैसे आपने भूत देखा हो। क्या आप संयोग से उसे आज से पहले ही जानते थे? कुवाको ने कुछ देर के लिए चेन शियाओवान के चेहरे को देखा, उसने अपना सिर हिलाया और कहा, बॉस, मैं इस युवती से पहले कभी नहीं मिली। चुपके से चेन शियाओवान ने निगल लिया। एक पल की हिचकिचाहट के बाद वह धीमी आवाज़ में बोली, भाई, वह वह ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप का गुप्त बिग बॉस है। मैंने उसे कंपनी के एक समारोह में पहले देखा था। धनुष अचरज में था और कुवाको यामामोटो भी, जब उसने एक पल के लिए सोचने के बाद अचानक कहा, आह, तुम ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप के बारे में बात कर रहे हो। मेरे पास मेरे नियंत्रण वाले व्यवसायों के तहत ऐसी एक समूह कंपनी है।
लेकिन मैं आमतौर पर बहुत व्यस्त रहता हूँ, इसलिए मैं अपने अधिकांश व्यवसायों को प्रबंधित करने के लिए अपने अधीनस्थों को सौंप देता हूँ और केवल कभी कभार ही इस पर ध्यान देता हूँ। फिर से चेन शियाओवान के दिल की धड़कन तेज हो गई और कुवाको की पहचान के रहस्योद्घाटन को सुनकर और भी चौंक गया। आखिरकार ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप एक बड़ी सूचीबद्ध कंपनी थी और फिर भी यह उसकी कई कंपनियों में से केवल एक थी। उसके पास कितनी बड़ी दौलत थी, लेकिन कुछ गड़बड़ थी। वो टैंग जियो की अधीनस्थ थी और इसका मतलब था। चेन शियाओवान ने अपने चेहरे पर एक अविश्वास भरे भाव के साथ धनुष को देखने के लिए अपना सिर घुमाया। शियाओवान जिस कंपनी में काम करता था वह वास्तव में कुवाको द्वारा नियंत्रित कंपनियों में से एक थी, धनुष के लिए भी अप्रत्याशित थी। यह याद करते हुए कि कैसे वह दिन भर उसकी उन्मादी चहलकदमी में उसका साथ देता था और उस कंपनी में उसे मिलने वाली सभी समस्याओं के बारे में बात करता था, धनुष को अचानक लगा कि जो कुछ हुआ था वह सिर्फ एक मनोरंजक खेल था। ठीक है, मैं आपको उससे मिलवाता हूँ, कुवाको। यह मेरी पालक बड़ी बहन चेन शियाओवान है। जब मैं छोटा था तो उसने मेरे साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया। उस समय मेरा परिवार बहुत गरीब था, इसलिए मैं हमेशा उसे अपनी सगी बहन मानता था। हालांकि आज सुबह वह अभी भी ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप की कर्मचारी थी, लेकिन उसके साथ अन्याय हुआ और उसे कंपनी से निकाल दिया गया। यह एक बहुत ही रोचक मोड़ है, क्या आपको नहीं लगता? फीकी मुस्कान के साथ धनुष को समझाया। काश। कुवाको अचानक एक तनावपूर्ण अभिव्यक्ति के साथ सोफे से उठी, जैसे उसने कहा, बॉस, गलती इस अधीनस्थ की है, कृपया मुझे दंड दें। नहीं, मेरा आपको दंडित करने का इरादा नहीं था, तांग जियो ने अपना हाथ हिलाया। मुझे लगता है कि मेरी बड़ी बहन के साथ गलत व्यवहार नहीं किया जा सकता है। कुवाको ने एक पल के लिए सोचा और इससे पहले कि उसे कुछ सूझता, उसने अपना दिमाग चकरा दिया। उसने फिर सम्मानपूर्वक कहा, बॉस, चूंकि आपकी बड़ी बहन चेन के साथ ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप द्वारा अन्याय किया गया है, तो मैं निश्चित रूप से उस व्यक्ति को भारी कीमत चुकाऊंगी जिसने उसके साथ ऐसा किया। कृपया मुझे इस कंपनी में काम करने के लिए अपनी बड़ी बहन को वापस आमंत्रित करने का अवसर दें। इसके अलावा मैं उसे चीन में ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप का सीईओ बना दूंगा और यह बाद में उसकी निजी संपत्ति बन जाएगी। आपका इसके बारे में क्या सोचना है? मुझे नहीं लगता कि बहन शियाओवान के स्वभाव को देखते हुए ऐसा प्रस्ताव देना आवश्यक होगा, तांग जियो ने अपना हाथ हिलाया। लेकिन मुझे लगता है कि ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप के सीईओ पद को ग्रहण करना एक अच्छा विचार है। आप क्या सोचती हैं, बहन शियाओवान? घबराई हुई चेन शियाओवान ने झट से अपना हाथ हिलाया और कहा, नहीं नहीं नहीं, अपनी बड़ी बहन के साथ मजाक मत करो भाई। मैं पूरी तरह से जानता हूं कि मैं क्या करने में सक्षम हूं और मुझे डर है कि अगर मुझे इसका सीईओ बना दिया गया तो मैं कंपनी को जल्द ही कारोबार से बाहर कर दूंगा। धनुष ने एक सरल उत्तर देने से पहले एक पल के लिए विचार किया, चूंकि आप ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप के सीईओ नहीं बनना चाहते हैं तो वाइस सीईओ बनने के बारे में क्या ख्याल है? क्या आपकी सहपाठी का पति इस कंपनी के वाइस सीईओ को धमकाता नहीं है?
आपके लिए उसे उस स्थिति में बदलना ठीक होना चाहिए, है ना? बी लेकिन भाई, यह क्या यह सही काम है? चेन शियाओवान हिचकिचाया। उचित वस्तु। फिर मैं कुवाको से कैसे कहूँ कि वह आपको पूरा ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप दे दे ताकि आप जैसा चाहें वैसा कर सकें। तांग ज्यू से वापस पूछा। नहीं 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 नहीं, चेन शियाओवान ने झट से कहा। सीईओ फिर सीईओ है। मैं बाद में कड़ी मेहनत करना सुनिश्चित करूँगा। हाँ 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 टैंग ज्यू हंसे बिना नहीं रह सका। मुझे मत बताओ, बहन शियाओवान, तुम अभी तक इसे समझ नहीं पाई हो। कोई भी जानबूझकर आपके लिए परेशानी पैदा करने की हिम्मत नहीं करेगा, चाहे आप भविष्य में कितने भी आधे मन से काम करें। कहा जा सकता है कि ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप में आपके पास एक बड़ा पेड़ है। इसके अलावा, अगर कोई आपको धमकाने और धक्का देने की हिम्मत करता है तो कुवाको को सीधे कॉल करें और वह आपकी देखभाल करेगी। बिग सिस चेन, आप ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप के साथ जो चाहे कर सकती हैं, कुवाको ने जल्दी से कहा। कुवाको और धनुष के बीच आगे पीछे देखते हुए चेन शियाओवान को अचानक लगा कि दुनिया बहुत तेजी से घूम रही है। जब उसने अपनी नौकरी खो दी तो वह अपने भविष्य को लेकर बहुत चिंतित और भ्रमित थी, लेकिन एक दिन के लिए पागलपन से चलने और खेलने के बाद ही नाटक का कथानक अचानक 360 डिग्री बदल गया। एक, इसे सुनने से बेहतर है कि इसे पहली बार अनुभव किया जाए। और इस समय वह वास्तव में धनुष की प्रशंसा करती थी, क्योंकि जिस छोटे भाई को उसने इतने सालों से नहीं देखा था, वह अब शक्तिशाली था और उसका रक्षक भी बन गया था। दो आधे घंटे बाद धनुष ने चेन शियाओवान को उसके निवास पर वापस भेज दिया और कार शुरू करने और जाने से पहले उसे अपने अपार्टमेंट में टहलते हुए देखा। कुछ चिंतन के बाद वह इसे और अधिक सहन नहीं कर सका और रात भर जिंगमेन द्वीप के लिए रवाना होने का फैसला किया। अगली सुबह रात बिताने के बाद अगेरा आर स्पोर्ट्स कार को एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल तक ले जाने के बाद जी चिमी, जिसे पहले से सूचित किया गया था, पहले से ही पार्किंग में उसकी प्रतीक्षा कर रहा था। भगवान! इस समय जी चिमेई को अभी तक पता नहीं था कि धनुष ने क्रोनो क्रिस्टल प्राप्त किया था। लेकिन वह बता सकती है कि कुछ बहुत महत्वपूर्ण हुआ है क्योंकि वह रात भर यहाँ पहुँचा था। मुझे राक्षसी पुनरुद्धार घास वापस दे दो। जी चिमी ने एक क्षण के लिए खाली दृष्टि से देखा और तुरंत ही उसे अपनी इंटरस्पेटियल रिंग से बाहर निकाल लिया और सम्मानपूर्वक धनुष को सौंप दिया। इसके तुरंत बाद दो लोग समुद्र के तल पर उत्तम पगोड़ा के प्रवेश द्वार के सामने आए। जैसा कि धनुष ने फिर कहा, इस जगह की रक्षा करो और किसी को भी उत्तम पगोड़ा में कदम रखने की अनुमति मत दो। इसमें कोई अपवाद नहीं है, जिसमें सियाओसुए और लाइट एंड डार्क सिबलिंग्स शामिल हैं। समझा, जी चिमी हैरान थी, लेकिन फिर भी उसने आदरपूर्वक उत्तर दिया। उत्तम शिवालय की सातवीं मंजिल पर धनुष ने पतले कपड़े पहनने के बावजूद अंदर की ठंडी हवा को नजरअंदाज कर दिया। उसने गु पर एक नजर डाली। यानर बर्फ के बिस्तर पर लेटा हुआ था, क्योंकि उसके हाथ में राक्षसी पुनरुद्धार घास तुरंत हवा में उड़ गई। उन्होंने इसे दबाने के लिए अपनी स्टार फोर्स का इस्तेमाल किया और अंत में इसे केंद्रित हरे रंग के तरल सार की एक बूंद में संघनित किया।
धनुष ने फिर केंद्रित सार की बूंद को गुमे भेजा यानर के मुँह पर रखा और सावधानी से कंकड़ के आकार के क्रोनो क्रिस्टल को उसकी भौहों के केंद्र पर रख दिया। गु से अनोखी हिंसक ऊर्जा का विस्फोट हुआ यानर का पड़ा हुआ शरीर। यह इतना शक्तिशाली था कि यह धनुष के आंतरिक अंगों को मांस के गूदे में निचोड़ देता अगर यह उसकी शक्तिशाली ताकत के लिए नहीं होता। इस बीच गु के चारों ओर दो मीटर पतली हवा से नग्न आँखों को दिखाई देने वाली एक दरार उभरी यानर शुद्ध ऊर्जा के धागे के रूप में अंतरिक्ष से कहीं से भी उछला और उसके शरीर में समा गया। समय बीतता गया, जैसे ही रोशनी धीरे धीरे प्रकाश की एक चादर बनने लगी जिसने गु को ढक लिया यानर का शरीर। जैसे जैसे समय बीतता गया, हल्के पर्दे की मोटाई बढ़ती गई और पीछे से यह रोशनी से बने एक कोकून की तरह दिखाई देने लगा, जिसने गु को ढक लिया। यानर का शरीर। Asterisk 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 asterisk. Shanghai. Brisk trading group के मुख्यालय में चीन में कंपनी की शाखा के मुख्य कार्यकारी अधिकारी तारो ओनो को सुबह सुबह एक पूर्व सूचना मिली थी कि महिला बिग बॉस आज कंपनी का दौरा करेंगी। वह इस अचानक खबर को पाकर बहुत उत्साहित थे। वह केवल आर्थिक व्यवसाय में बहुत ही निम्न स्थिति के साथ प्रतिभाशाली था, लेकिन कुछ साल पहले हाउस ऑफ यामामोटो द्वारा तैयार किया गया था। बाद में जब कुवाको ने उन्हें चुना और उन्हें दो साल के लिए प्रशिक्षण में भाग लेने के लिए भेजा तो उन्हें चीन जाने की व्यवस्था की गई और उन्हें ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप का सीईओ बनाया गया, जहाँ उनकी स्थिति अचानक छलांग और सीमा से बढ़ गई थी। इसलिए वह वास्तव में उसके प्रति आभारी महसूस करता था, यहाँ तक कि कई बार खुद को याद दिलाता था कि वह तब से उसका सबसे वफादार अधीनस्थ बन जाएगा। चीन आने के बाद उन्होंने अपने काम में जो मेहनत की, उसके परिणामस्वरूप ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप का विस्तार हुआ। साथ ही उन्हें यह भी पता चला कि यामामोटो हाउस में उनके बिग बॉस की स्थिति लगातार बढ़ रही थी। परिवार के कुलपति बनने के विवाद में उनके पास दूसरों के साथ समान अवसर था। यह खबर उसे उत्तेजक की खुराक देने जैसा था और वह चाहता था कि वह दिखा सके कि ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप कितना अच्छा था और इसने अपने बॉस कुवाको यामामोटो के लिए कैसे अधिक पूंजी विकसित और संचित की थी, क्योंकि इससे उसे यामामोटो हाउस की प्रमुख बनने के लिए प्रतिस्पर्धा करने के लिए अधिक पूंजी प्राप्त करने में मदद मिलेगी। इसलिए वह सुबह बहुत जल्दी कंपनी में पहुँचे और व्यवस्थाओं की एक श्रृंखला की व्यवस्था की और चुपचाप बिग बॉस के आने का इंतजार किया। ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप भवन की पहली मंजिल पर विशाल हॉल में कंपनी के दर्जनों शीर्ष अधिकारियों का एक समूह दो पंक्तियों में खड़ा था, जबकि प्रबंधन के सैकड़ों निचले स्तर के कर्मचारी उनके पीछे खड़े थे। टैरो ओनो स्वयं सामने खड़ा था, क्योंकि वह अपने चेहरे पर प्रत्याशा के साथ आगे पीछे टहल रहा था। Masakio Kato Brisk trading group के वाइस सीईओ थे और उन्हें कंपनी में हजार से ऊपर एक व्यक्ति कहा जा सकता है, जिसके पास काफी बड़ा अधिकार और शक्ति है। वह पहले कुवाको के साथी छात्र थे और फिर उनके संबंधों के कारण उन्हें चीन में ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप को सौंपा गया था। और आज वह इस बात से भी विशेष रूप से उत्साहित थे कि उन्होंने अपनी पत्नी मियाओ शिरानन को भी उनके लिए अच्छे से तैयार होने के लिए कहा। उसने टाई के साथ एक साफ सुथरा सीधा सूट पहना था और यहाँ तक कि उसके जूते भी चमकीले पॉलिश किए हुए थे। काटोकुन, मेरे सूट को देखो, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है न? टैरो ओनो की गति अचानक रुक गई क्योंकि वह मासाकियो काटो को देखने के लिए मुड़ा। मसाकियो काटो ने जल्दी से आगे कदम बढ़ाया और तारो ओनो की उपस्थिति को ध्यान से देखते हुए कहा, कुछ भी गलत नहीं है।
आप बहुत अच्छे लग रहे हो। तारो ओनो ने संतोष के साथ सिर हिलाया। टैप टैप करें, टैप करें। इमारत के प्रवेश द्वार के बाहर से ऊँची एड़ी के जूतों के फर्श पर पैर रखने की आवाज़ें आ रही थीं। सबकी निगाहें एक झटके में प्रवेश द्वार की ओर चली गईं। यहाँ क्या चल रहा है? तारो ओनो ने अपनी भौहें थोड़ी सी टेढ़ी कर लीं और उसके चेहरे पर एक झुंझलाहट का भाव था, क्योंकि जिस व्यक्ति को उसने देखा वह उसका बिग बॉस कुवाको यामामोटो नहीं था, बल्कि ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप का एक कर्मचारी था। उसे अस्पष्ट रूप से याद था कि यह महिला मानव संसाधन विभाग में एक कर्मचारी थी। प्रमुख उपाध्यक्ष, मैं देर से आने के लिए क्षमा चाहता हूँ। भले ही चेन शियाओवान ने अपना दिमाग तैयार कर लिया था और जानती थी कि कुवाको यामामोटो के समर्थन से वह ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप में वह सब कुछ कर सकती है जो वह चाहती थी, फिर भी कंपनी में इतने सालों के बाद पदों में अंतर ने उसे तारो ओनो और मसाकियो के सामने परेशान कर दिया। काटो। सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि कंपनी प्रबंधन के सैकड़ों उच्च और निचले स्तर के लोग भी उसे घूर रहे थे। आठ बजे से पहले कंपनी में आने के लिए एक सूचना मिलनी चाहिए थी। मुझे देर से आने का कारण बताओ। ऐसा इसलिए है क्योंकि उसे पहले ही निकाल दिया गया है। वह अब ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप की कर्मचारी नहीं है। तारो ओनो के बोलने के बाद मियाओ झिनरान भीड़ से बाहर निकली और ज़ोर से बोली। चेन शियाओवान के आते ही वह थोड़ा चौंक गई, लेकिन फिर खुश हो गई। तारो ओनो गुस्से से चिल्लाने से पहले फिर वह कंपनी में क्यों दिखाई दी अगर उसे निकाल दिया गया है? मैं किसी को भी नहीं जानता, चीफ मियाओ शिनर ने थोड़े व्यंग्य के साथ कहा। उसने वास्तव में कल अपना सामान पैक किया था और हमारी कंपनी छोड़ दी थी। किसने सोचा होगा कि वह अब वापस आएगी? हो सकता है कि निकाले जाने का एहसास उसके लिए बहुत दर्दनाक था और अंत में उसके सिर में एक समस्या पैदा हो गई और वह यहाँ एक शानदार महान व्यक्ति के रूप में अभिनय करने के लिए दौड़ी। आप देख सकते हैं कि उसकी अभिव्यक्ति अब बहुत अजीब है, चीफ। वह नाराज़ होगी कि मैंने उसे इस तरह एक्सपोज किया और उसे शर्म आनी चाहिए। सुरक्षा गार्डों को उसे बाहर निकालने का निर्देश देना कैसा रहेगा? एक नाराज़ अभिव्यक्ति के साथ तारो ओनो ने कहा, चूँकि उसे निकाल दिया गया है तो उसे बाहर निकालो। इस समय मासाकियो काटो अचानक आगे खड़े हो गए और कहा, कृपया रुकिए, चीफ। मुझे लगता है कि निकाल दिए जाने के बाद हमारी कंपनी में नीले रंग से बाहर आने के लिए उसके छिपे हुए इरादे होने चाहिए। मेरा सुझाव है कि सुरक्षा को निर्देश दें कि वह उसे बाहर न निकालें, बल्कि उसे सुरक्षा कक्ष में बंद कर दें। बिग बॉस के निरीक्षण समाप्त होने के बाद हम उससे फिर से पूछताछ करेंगे। ताली ताली ताली। इमारत के प्रवेश द्वार से ज़ोर से तालियों की आवाज़ आ रही थी। कुवाको यामामोटो एक पेशेवर पोशाक पहने हुए, फिर अपने हाथों से ताली बजाते हुए अंदर चली गईं। उनके पीछे मुट्ठी भर जापानी लोग थे। श्री, काम के प्रति काटो की गंभीरता और ज़िम्मेदारी बहुत अच्छी है। वास्तव में मेरे द्वारा अत्यधिक सम्मानित एक पुराने साथी छात्र। मैं आपसे इतना प्रभावित हूं कि मैं लगभग आपको ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप का सीईओ बनाना चाहता हूं। जब वह जोर से बोल रही थी तो कुवाको की आँखों में तिरस्कार का भाव था। कुवाको को आते देख मासाकियो काटो की आँखों में एक हैरान कर देने वाली चमक आ गई। वह तुरंत उसका अभिवादन करने के लिए आगे बढ़ा और एक विनम्र मुस्कान के साथ कहा, हेलो बॉस, मेरे लिए आपने जो सराहना की है उसके लिए धन्यवाद। मैं कंपनी की ओर से कार्य निरीक्षण के लिए भी आपका स्वागत करता हूँ।
इस अवसर पर चाल और शब्द तारो ओनो द्वारा बनाए जाने चाहिए थे, लेकिन अंत में मासाकियो काटो द्वारा छीन लिए गए। इसने उसे चुपके से अंदर ही अंदर क्रोधित कर दिया। हालाँकि वह यह भी जानता था कि मसाकियो काटो उसके बिग बॉस के पूर्व सहपाठी थे, इसलिए वह केवल असहाय होकर अभिवादन करने के लिए आगे बढ़ सकता था। हम निरीक्षण के लिए आपका स्वागत करते हैं, बॉस। गर्व और ठंडी अभिव्यक्ति के साथ कुवाको ने जवाब में सिर हिलाया, लेकिन फिर उसने अचानक पूछा, काटोकुन, मैंने सुना है कि आपकी शादी को कुछ साल हो चुके हैं और आपकी पत्नी भी एक उत्कृष्ट चीनी महिला है, क्या यह सही है? मुझे आश्चर्य है कि क्या वह उसे देख सकता है। पास ही मियाओ शिनरन की आँखें चमक उठीं। बिग बॉस द्वारा अपने पति को दिखाई गई सराहना ने उन्हें उत्साह से भर दिया। जिस क्षण बिग बॉस ने उसका उल्लेख किया, वह कुवाको के सामने आने के लिए लगभग आधी दौड़ रही थी और सम्मानपूर्वक कहा, बोलो, बॉस, मैं काटोकुन की पत्नी मियाओ शिरानन हूँ। आह, तुम कितनी खूबसूरत महिला हो, कुवाको ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया और कहा, ऐसा लगता है कि आपके पास एक अच्छा त्वचा देखभाल उपचार है और यह बहुत लोचदार होना चाहिए, है ना? इतना कहने के बाद कुवाको ने अचानक अपना हाथ उठा लिया और मियाओ शिरानन के चेहरे पर जोरदार थप्पड़ मार दिया। इसके साथ ही पाँच चमकीले लाल उंगलियों के निशान दिखाई दिए, क्योंकि मियाओ शिनरन कुछ मीटर पीछे की ओर लड़खड़ाते हुए फर्श पर गिर गई। वास्तव में क्या चल रहा है? कंपनी के सैकड़ों शीर्ष अधिकारियों और निचले स्तर के कर्मचारियों की ज़ुबान बंद थी। उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि ऐसा दृश्य सामने आया है। यहाँ तक कि वाइस सीईओ मासाकियो कातो भी उस समय अवाक रह गए थे। उसकी पत्नी की अच्छी चमड़ी के कारण उसकी प्रशंसा की जाती थी, लेकिन क्या उसकी चमड़ी की लोच अच्छी थी या नहीं, क्या उसे थप्पड़ मारना आवश्यक था? यह वास्तव में अच्छा लगता है। कोई आश्चर्य नहीं कि बड़ी बहन चेन उसके चेहरे पर कई बार थप्पड़ मारना चाहती है। कुवाको की प्रशंसा करते हुए उसने अपनी हथेली उठाई जिसका इस्तेमाल मियाओ शिरानन को थप्पड़ मारने के लिए किया गया था। काटोकुन, मैंने कभी नहीं सोचा था कि इतनी लोचदार त्वचा वाली पत्नी पाकर तुम इतने धन्य हो गए हो। बधाई हो, बधाई हो। मसाकियो काटो ने चुपके से अंदर ही अंदर गाली दी, लेकिन उसने सतह पर एक मुस्कान बिखेर दी और कहा, आप बहुत दयालु हैं, बॉस। मैं अपनी पत्नी से कहूँगा कि वह आपको कुछ ऐसे सौंदर्य प्रसाधन भेजे जो वह आमतौर पर इस्तेमाल करती हैं। ठंडी अभिव्यक्ति के साथ कुवाको ने ठंडेपन से उत्तर दिया, क्या आपको लगता है कि मेरे जैसी युवा महिला को अपना बदसूरत चेहरा ढकने के लिए मेकअप का उपयोग करने की आवश्यकता है? मासाकियो काटो की अभिव्यक्ति एक पल में बदल गई और उन्होंने एक गंभीर और सम्मानजनक अभिव्यक्ति के साथ उत्तर दिया, नहीं नहीं नहीं, आप एक प्राकृतिक सुंदरता हैं, बॉस, एक देवी की तरह जो पृथ्वी पर उतरी हैं। इसलिए आपको कुछ भी छिपाने के लिए कॉस्मेटिक्स की जरूरत नहीं है। कुवाको ने जवाब में ठंडी गुनगुनाई की जब वह मियाओ शिरानन के पास गई, जिसने एक अविश्वासी अभिव्यक्ति पहनी थी। उसने उसे फर्श से खींचने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया और पूछा, क्या तुम ठीक हो? मैं नहीं, मैं मैं ठीक हूं। हालाँकि मियाओ शिनरान अंदर से गुस्से से फूटने वाली थी, लेकिन वो केवल अपमान सह सकती थी और खुद को मुस्कुराने के लिए मजबूर कर सकती थी। कुवाको ने अपने होठों को सिकोड़ लिया क्योंकि उसने उसे कुछ और बार थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया। उसने जो ताकत लगाई, खासकर आखिरी थप्पड़, वह काफी मजबूत थी। और इस बार मियाओ झिनरान फर्श पर भारी गिरने से पहले पांच से अधिक मीटर पीछे की ओर लड़खड़ाई। मेरे आश्चर्य करने के लिए तुम ठीक लग रहे हो, ए। फिर मैं तुम्हें कुछ और करने के लिए देता हूं, कुवाको ने गहरी आवाज और दबंग तरीके से कहा। इस समय हर कोई यह कैसे नहीं बता सकता था कि बॉस यह परीक्षण नहीं कर रहे थे कि मियाओ शिनरन की त्वचा अच्छी है या नहीं। यह स्पष्ट था कि वह उसे पीटना चाहती थी। फिर भी कुछ तो ऐसा था जिसने सभी को उत्सुक कर दिया। मियाओ शिनर ने कब और कैसे बिग बॉस को अपमानित किया, यह सोचने के लिए कि वह इतनी बड़ी भीड़ के सामने सार्वजनिक रूप से अपमानित भी करेगी। मसाकियो काटो एकदम हक्का बक्का रह गया। एक चतुर और चतुर व्यक्ति के रूप में वह कुवाको यामामोटो के असली इरादे को कैसे नहीं देख पाया। फिर भी वह यह पता नहीं लगा सका कि कब और कैसे उसकी पत्नी ने उसे इतनी सार्वजनिक पिटाई सहने के लिए नाराज किया। बॉस, आप। कुवाको ठंडेपन से चिल्लाया, क्या आपकी कोई राय है? मसाकियो काटो अंदर ही अंदर सिहर उठा और उन शब्दों को वापस निगल गया जो वह कहने वाला था। वह जानता था कि कुवाको यामामोटो कितना शक्तिशाली था और सभी लोगों में से वह जानता था कि छलनी के नीचे अपना सिर कैसे झुकाना है। अपनी पत्नी को सार्वजनिक रूप से पीटने की तो बात ही छोड़िए, वह कुवाको यामामोटो को वापस मारने की हिम्मत नहीं करेगा, भले ही उसे मार दिया जाए। जब तक वह पहले से ही अपने जीवन से थक नहीं गया था। पीटना। कुवाको ने मसाकियो काटो पर ठंडी निगाह डाली और ठंडी अभिव्यक्ति के साथ शब्द फेंका। फिर उसने तारो ओनो को देखा और कहा, अब तुम क्या महसूस कर रहे हो, ओनो कुन? उसके माथे से ठंडे पसीने की धारा बह रही थी। तारो ओनो डरा हुआ और आशंकित लग रहा था। हालांकि मसाकियो काटो के प्रति कुवाको की फटकार और उसकी पत्नी की पिटाई ने उसे अजीब तरह से खुश कर दिया, फिर भी अब जब उसके बिग बॉस ने उस पर उंगली उठाई तो वह डर गया कि वह कुछ गलत बोलेगा और वही खत्म हो जाएगा। मैं बहुत खुश हूं और आपको देखकर बहुत सम्मानित महसूस कर रहा हूं, बॉस। कुवाको ने मुड़ने से पहले और चेन शियाओवान की तरफ चलने से पहले सिर हिलाया। उसने फिर उसका हाथ पकड़ लिया और कहा, चूंकि आप अच्छे मूड में हैं, आप भविष्य में कंपनी में बड़ी बहन चेन का बहुत ख्याल रखेंगी। यदि तुम उसे थोड़ा सा भी पीड़ित करने और उसके साथ अन्याय करने का साहस करते हो तो मैं तुम्हें कभी जाने नहीं दूंगा। हाँ हाँ हाँ, तारो ओनो ने जल्दी से सिर हिलाया और चेन शियाओवान को चुपके से देखने का मौका लिया। उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि उनकी कंपनी में मानव संसाधन विभाग का एक तुच्छ वाइस डायरेक्टर बिग बॉस का पीछे से समर्थन पाने वाला निकला। साथ ही कौन नहीं जानता कि बिग बॉस का क्या रुतबा था। यह सोचने के लिए कि वह उसे बड़ी बहन चेन भी कहती है, यह महिला इतनी पवित्र कैसे हो गई? क्या उसकी भयानक पृष्ठभूमि थी? कुवाको ने भारी और गहरी आवाज में बोलने से पहले शीर्ष अधिकारियों और अन्य निचले प्रबंधन कर्मचारियों की घबराहट के भावों को देखते हुए चारों ओर देखा। मैं अब घोषणा कर रहा हूं कि मसाकियो काटो को उनके पद से हटा दिया गया है और अब वे कंपनी के वाइस सीईओ नहीं रहेंगे। तेज ट्रेडिंग समूह। चेन शियाओवान मेरी बड़ी बहन अपना पद बदल देंगी और ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप की नई वाइस सीईओ बन जाएंगी। हर कोई कृपया उसका स्वागत करें और उसकी सराहना करें। ताली ताली ताली। पूरे हॉल में जोरदार तालियां गूंज उठीं।
स्तब्ध और हक्का बक्का मसाकियो काटो ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि कुवाको ऐसी घोषणा करेगा। वह ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप के वाइस सीईओ और कुवाको के पुराने स्कूली साथी थे। वह लगन से काम कर रहे थे, अपना सर्वश्रेष्ठ कर रहे थे और ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप के लिए महान योगदान दे रहे थे। और अब उसे निकाल दिया गया। बस ऐसे ही। कुवाको, मैं। कुवाको ने क्रोधित होकर उसे टोका, क्या तुम में मेरा नाम लेने की भी योग्यता है? चीन से बाहर निकलो और भविष्य में मुझे कभी भी तुम्हें देखने मत देना। एक पल में मासाकियो काटो का चेहरा लाल और फिर हरा हो गया। उसने चेन शियाओवान पर एक गहरी नज़र डाली और जैसे कि उसमें बहुत साहस का संचार किया जा रहा हो, उसने ज़ोर से पूछा, बॉस, मुझे इसके लिए एक अच्छा कारण दें। मैंने इन सभी वर्षों में ब्रिस्क ट्रेडिंग ग्रुप के लिए बहुत कुछ किया है, न केवल गुण और कड़ी मेहनत। आप मेरे साथ योग्यता और कड़ी मेहनत के बारे में बात करना चाहते हैं, कुवाको ने मजाकिया अंदाज में जवाब दिया। कोई बात नहीं तो मैं आपको बता दूँगा। आपकी एक अच्छी पत्नी है और उसने न केवल मेरी बड़ी बहन चेन को धमकाया है, बल्कि उसने उसे कंपनी से निकाल दिया और उसके साथ अन्याय किया। जो कोई भी बड़ी बहन चेन के साथ दोबारा अन्याय करने की हिम्मत करेगा तो उसका दुर्भाग्य आएगा। जिस तरह से मैंने इस समस्या के बारे में आपके साथ व्यवहार किया, वह पहले से ही हल्का दिल है। वरना हम अंत में मासाकियो काटो समझ गए। यह सब उनकी पत्नी मियाओ शिरानन के कारण हुआ। जैसे ही वह मियाओ शिरानन की ओर दौड़ा, उसके अंदर गुस्से की आग भड़क उठी, उसने उसे फर्श से उठाया और उसके पहले से ही जल रहे चेहरे पर थप्पड़ मारा। फिर वह ज़ोर से चिल्लाया, यह तुम्हारी वजह से निकला, कुतिया। आपने किसी ऐसे व्यक्ति का अपमान क्यों किया जिसे आप बर्दाश्त नहीं कर सकते? क्या आपको मिस चेन को भड़काना पड़ा? तलाक। इस पिता को इस बुरी किस्मत वाली शादी को तोड़ देना चाहिए और आपको मेरी संपत्ति से एक पैसा भी नहीं मिलेगा। निराश होकर मियाओ शिनन को आखिरकार समझ आ गया कि कुवाको यामामोटो ने उसे क्यों कुचला। यह मूल रूप से उस कुतिया, चेन शियाओवान के कारण था। कुछ ही मिनटों में उसका पहले का खूबसूरत चेहरा एक बड़े सुअर के सिर में बदल गया। हालाँकि जिस बात की उसे सबसे ज़्यादा परवाह थी, वह थी पिटाई नहीं, बल्कि उसके पति मसाकियो काटो ने जो कहा था। तलाक। शादी को छोड़कर कुछ नहीं, कोई कब्जा या संपत्ति नहीं। इस समय उसका दिल मरने जैसा महसूस हो रहा था, क्योंकि मसाकियो काटो के कारण ही अब वह इतने आराम से जी सकती थी। क्योंकि वह आदमी पैसा बनाने में सक्षम था और उसे भव्य और असाधारण खर्च प्रदान कर सकता था। अगर उसने उसे इस तरह छोड़ दिया और उसे एक पैसा भी नहीं दिया तो वह भविष्य में कैसे जी पाएगी? अचानक उसने अपना सिर चेन शियाओवान की ओर घुमाया, जैसे एक डूबता हुआ व्यक्ति जिसे जीवन रक्षक पुआल मिल गया हो। मसाकियो काटो द्वारा उसे फर्श पर फेंकने के बाद वह चेन शियाओवन के सामने आई और लगभग खुद को दंडवत करते हुए रोने लगी और गिड़गिड़ाते हुए बोली, जियाओवान, कृपया मुझे क्षमा कर दें। सब मेरी गलती है।
कृपया बॉस को मुझे और मेरे पति को आग न लगाने दें। मैं आपसे विनती करता हूँ, कृपया साथी छात्रों के रूप में हमारे अतीत की खातिर देखें। यह कोमल और दयालु होने के नाते चेन शियाओवान किसी भी तरह दुखद, दयनीय दिखने वाली मियाओ शिरानन को देखने के लिए सहन नहीं कर सकती थी। जब वह बोलने ही वाली थी, कुवाको ने मियाओ शिनन को कुछ मीटर की दूरी पर लात मारी और फिर उसकी कलाई पकड़कर उसे लिफ्ट की ओर ले गई। बड़ी बहन चेन, मैंने पहले ही किसी को आपके लिए सबसे अच्छे कार्यालय को साफ करने के लिए कहा था। मैं तुम्हें वहां देखने के लिए ले जाऊंगा। कुवाको ने उसे खींच लिया तो चेन शियाओवान झिझक रही थी और चुपके से अंदर ही अंदर आहें भर रही थी। एस्ट्रिस्क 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 एस्ट्रिस्क। सात दिन बाद जैसे ही धनुष अति सुंदर पगोड़ा की सातवीं मंजिल पर कोने में पालथी मारकर बैठा, उसकी अभिव्यक्ति अचानक बदल गई जैसे ही उसने प्रकाश पर्दे को देखा। अमर बल के लगातार प्रसारित होने वाले उतार चढ़ाव को वह उत्सुकता से महसूस कर सकता था, क्योंकि प्रकाश पर्दे पर छोटी सी दरार भी बिना रुके खुल रही थी। कच्चा प्रकाश का पर्दा टिमटिमाते तारों और रोशनी में बदल गया, क्योंकि यह पूरी तरह से टूट गया। इस समय गुयानर, जो बर्फ के बिस्तर पर लेटी थी, उसने अपनी आंखें खोली जो मानो सुंदर तारों वाली आंखें थीं, फिर भी सदमे और अविश्वास से भरी हुई थीं। तुम्हें कैसा लग रहा है? यानर धनुष तैरता हुआ ऊपर आया और कुछ कदमों में उसके पास पहुंचा। उसके चेहरे पर एक चिंतित भाव छा गया। गुयानर की आकृति ने पलक झपकाई और अचानक धनुष के सामने आ गई। उसका पतला और नाजुक शरीर तांग जियो की छाती से चिपक गया, जबकि उसकी पतली भुजा उसके चारों ओर लिपटी हुई थी। उसकी उत्तेजना से उसकी आवाज कांपने लगी और उसने उत्साह से जवाब दिया, मास्टर, मेरी चोट ठीक हो गई है। यह एहसास वाकई बहुत अच्छा है। जियो के दिल के अंदर एक तीव्र खुशी का संचार हुआ। जब से उसने सीखा कि गुयानेर उसके लिए पृथ्वी पर आया था और फिर भी शेर दानव झू वुशो द्वारा डाली गई गोधूली दुहस्वप्न द्वारा नुकसान पहुंचाया गया था, वह गु को पूरी तरह से ठीक करने के लिए राक्षसी पुनरुद्धार घास और क्रोनो क्रिस्टल प्राप्त करना चाहता था। यानर की चोट और अब वह सपना सच हो गया था। उत्साह के बाद हालांकि धनुष को अभी भी थोड़ी बेचैनी महसूस हुई और उसने गु को पकड़ लिया। यानर की कलाई, संवेदन और उसके शरीर की जांच। हालांकि 10 सेकंड से अधिक समय तक उसकी नब्ज को भांपने के बाद उसने अपनी भौहों को थोड़ा सा टेढ़ा किया, क्योंकि उसने पाया कि उसके शरीर में लगी चोट पहले से ही ठीक हो जाने के बावजूद उसके शरीर के अंदर अमर बल का कोई निशान नहीं था। इसके अलावा उसके दिल में एक विशेष रूप से असामान्य ऊर्जा उतार चढ़ाव था। वो है। टैंग शिउ काफी देर तक देखता रहा और उसकी भौहें सख्त हो गईं। The shade demon black force. Dhanush ने अंत में निर्धारित किया कि गु में मौजूद ऊर्जा यानेर का दिल शेड डेमन जू वुशो के दिल के रक्तसार की तरह था। शेर दानव ब्लैक फोर्स और दानव फोर्स जो उसके दिल के अंदर रक्तसार में इंजेक्ट किए गए थे, ने एक प्रकार की बहुत शक्तिशाली ऊर्जा का गठन किया था जो कि दैवीय बल के बराबर भी था। मुश्किल धनुष की भौहें गहरी हो गईं। फिर उसने गु को देखने के लिए अपना सिर उठाया यानर, जो उसे देखकर मुस्कुरा रही थी। भीतर आह भरते हुए वह बोला, यह आपकी ताकत को कितना प्रभावित करता है यानर? मेरी ताकत ज्यादा प्रभावित नहीं हुई है मास्टर, गु यानेर ने हल्की मुस्कान दी। यह सिर्फ इतना है कि मेरे दिल के अंदर छाया दानव का काला बल बहुत खास है और इसे परिष्कृत करने में मुझे काफी समय लगता है।
हालाँकि चूँकि मुझे फिर से नींद में गिरने के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे इसे दबाने के लिए यहाँ की ठंडी हवा की सहायता की आवश्यकता होगी और फिर इसे थोड़ा थोड़ा करके परिष्कृत करें। तो आप उत्तम शिवालय को फ़िलहाल के लिए नहीं छोड़ सकते, तांग से पूछा। हाँ, मेरे पास फ़िलहाल इसके लिए कोई रास्ता नहीं है। हालाँकि मैं कुछ वर्षों के भीतर इस छाया दानव ब्लैक फोर्स को पूरी तरह से परिष्कृत करने में सक्षम हो जाऊँगा, गुयानर ने सिर हिलाया। जब वह समय आएगा तो न केवल मेरी साधना प्रभावित नहीं होगी, बल्कि यह इस दुर्भाग्य को एक आशीर्वाद में बदल सकती है, मेरी साधना को एक उच्च स्तर तक बढ़ा सकती है। धनुष ने ज़ोर से सिर हिलाया और फिर आग्रह किया, फिर यहाँ आराम से रहें और छाया दानव ब्लैक फोर्स को परिष्कृत करें और बाहर की चीज़ों को मुझ पर छोड़ दें। जब समय आएगा, जब तुम इस समस्या से पूरी तरह मुक्त हो जाओगे, तुम मेरे साथ फिर से बाहर जा सकते हो। गुयानर ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया और काफ़ी देर तक धनुष के आसपास दुबकी रही। फिर उसने अपना सिर उठाया और मुस्कुराते हुए पूछा, आपको क्रोनो क्रिस्टल कैसे मिला, मास्टर? क्रोनो क्रिस्टल के लिए पृथ्वी पर मौजूद होना असंभव होगा, इसलिए मैंने पहले से ही इंतज़ार करने की योजना बनाई थी जब तक कि मैं वातावरण को तोड़ नहीं सकता और इसे खोजने के लिए पृथ्वी के बाहर स्टार क्षेत्रों में जा सकता हूँ। तांग जिउ ने मुस्कुराते हुए समझाया। लेकिन किसने सोचा होगा कि मेरे अधीनस्थ के पुरुष जो आल्प्स पर्वत की खोज के दौरान खोजकर्ताओं की एक जोड़ी की रक्षा कर रहे थे, उन्हें गलती से क्रोनो क्रिस्टल मिल गया। मेरे अधीनस्थ को नहीं पता था कि क्रोनो क्रिस्टल क्या था, लेकिन उसने महसूस किया कि वस्तु एक बहुत ही कीमती खनिज था, इसलिए वह इसे मुझे देने के लिए शंघाई आई। ऐसा लगता है कि मेरी किस्मत वास्तव में अच्छी है, मास्टर गुयानर अचानक समझ गया और मुस्कुराते हुए जवाब दिया। इसके अलावा मैंने महसूस किया कि पृथ्वी पर कई अच्छी वस्तुएँ हैं, कई प्रकार के खजाने जिनके लिए अमर दुनिया में अनगिनत लोग भी सख्त लड़ाई लड़ेंगे। मुझे संदेह है कि इसका कोई महत्वपूर्ण कारण होना चाहिए। यह सही है। अफसोस की बात है कि मेरा वर्तमान साधना स्तर बहुत कम है। पृथ्वी पर ऐसे कई स्थान हैं जहाँ मैं इस समय आसानी से जाने की हिम्मत नहीं करता। ताम जिउ ने सिर हिलाया। लेकिन आप आप मास्टर के लिए इधर उधर टहल सकते हैं जब आपने अपने शरीर के अंदर उस छाया दानव काली शक्ति को पूरी तरह से परिष्कृत कर लिया है। मुझे विश्वास है कि आपको बाद में कोई समस्या नहीं होगी। आँखें जल उठीं, गुयानर थोड़ी उत्साहित थी और उसने सिर हिलाया, मैं इस shade demon black force master को पूरी तरह से परिष्कृत करने की पूरी कोशिश करूँगी। उसके बाद गुरु और शिष्य ने लंबे समय तक बातचीत की। धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने जी चाइम लाइट और डार्क को बाहर रहने के लिए कहा क्योंकि मुझे आपको ठीक करने के लिए क्रोनो क्रिस्टल और राक्षसी पुनरुद्धार घास मिली है। चूँकि तुम अब जाग रहे हो, उन्हें अंदर आने के लिए कहो। मास्टर, हालाँकि मेरे शरीर के अंदर शेड दानव ब्लैक फोर्स एक छिपा हुआ खतरा है, मेरे लिए हर दिन एक या दो घंटे बाहर रहने में कोई समस्या नहीं होगी। इसके अलावा मैं भी बाहर जाना चाहता हूँ और तुम्हारे साथ खाना चाहता हूँ। हमें उन्हें अंदर बुलाने की ज़रूरत नहीं है, हमें सीधे बाहर जाने दो। एक पल के लिए विचार करने के बाद धनुष ने सिर हिलाया और कहा, उस स्थिति में हम बाहर जा सकते हैं।
लेकिन आपको यह याद रखने की आवश्यकता है कि आपको उत्तम पगोडा को दो घंटे से अधिक समय के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। यह सबसे अच्छा है कि आप जहाँ तक संभव हो बाहर जाने की कोशिश न करें। ठीक है, गुयानर ने मुस्कराते हुए सिर हिलाया। उत्तम पगोडा के बाहर जी चिमी पालथी मारकर बैठा था, जबकि लाइट और डार्क भी खेती में पालथी मारकर बैठे थे। केवल गुसियाओसुए चिंतित थी और आगे पीछे टहल रही थी। वह नहीं जानती थी कि उसके ग्रैंड मास्टर अचानक जिंगमेन द्वीप पर क्यों आ गए, नहीं उसे यह पता था कि वह उत्तम पगोडा में क्यों प्रवेश करेगा और वहाँ लंबे समय तक रहेगा और फिर भी बाहर नहीं आएगा। बंद। शिवालय का दरवाज़ा अपने आप खुल गया और अंदर से दो आकृतियाँ बाहर निकली। माँ। मास्टर गुसियाओसुए कांप गई और उसकी आँखों से अविश्वास फूट पड़ा। जी चिमेई, लाइट एंड डार्क ने भी तुरंत अपनी आँखें खोली। जब उनकी नज़र गु पर पड़ी धनुष के साथ बाहों में बाह डाले यानेर बाहर आ रहे थे, हैरान भाव तुरंत उनके चेहरे पर आ गए, क्योंकि वे गु के बारे में अच्छी तरह से जानते थे यानर की स्थिति। उसे अभी भी नींद में होना चाहिए, ठीक से बोलना चाहिए, और उसे जगाने में कई साल लगेंगे। लेकिन कैसे? कैसे वह जाग गई? मालिक, भगवान लाइट एंड डार्क, साथ ही जी चिमी, जल्दी से सलाम किया। गुयानर ने मुस्कराते हुए कहा, तुम्हारे हैरान चेहरों को देखना काफ़ी मनोरंजक है। आप सभी ने कभी नहीं सोचा था कि मैं अब उठूँगा, क्या आपने? गुसियाओ सुए मुस्करा रही थी और खुशी से भरी हुई थी जब वह गु की ओर बढ़ी यानर। उसने उसे गले लगाया और कांपती आवाज़ में बोली, हमने नहीं किया। हमें उम्मीद नहीं थी कि आप अब जागेंगे, मास्टर। यह वास्तव में बहुत अच्छा है। यह ग्रैंड मास्टर की वजह से होना चाहिए। उन्होंने निश्चित रूप से आपको ठीक करने का एक तरीका खोज लिया है। गुयानर मंदमंद मुस्कुराया, ठीक है, मेरी चोट मूल रूप से ठीक हो गई है, लेकिन मैंने अभी तक कुछ विशेष समस्याओं को हल नहीं किया है। वैसे भी मैं फिर से मूर्छा की स्थिति में नहीं पड़ूँगा और केवल हर दिन साधना करने की आवश्यकता है, इससे पहले कि मैं कई वर्षों बाद अपने शरीर में छिपे खतरों को पूरी तरह से दूर कर सकूँ। वास्तव में गुसियाओसुए और अन्य तीनों भी पूरी तरह से उत्साहित थे। चिरस्थायी दावत हॉल में गु की खबर यानर का पुनः प्रकट होना चिरस्थायी पर्व हॉल के प्रत्येक मुख्य शिष्य में फैल गया। इसके अलावा उन्हें एक संदेश भी मिला कि गुयानेर बाद में एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल का कार्यभार संभालेंगी और कभी कभी अपनी खेती में निर्देश देने के लिए अपनी एकांत खेती से बाहर आएँगी। कुछ ही समय बाद टैंग जिउ ने गु के साथ भोजन किया यानेर और फिर एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल में रहे। हालाँकि शंघाई विश्वविद्यालय में उनके पाठ्यक्रम में देरी हुई थी, फिर भी वे गु के साथ अधिक समय बिताना चाहते थे यानर। केवल एक हफ़्ते बाद ही उसने आखिरकार उसे अलविदा कह दिया और शंघाई लौट आया। उनके लिए जीवन में निम्नलिखित उदाहरण अभी भी वही थे। परिसर में कक्षाओं में भाग लेने के अलावा तांग जियो ने दाई जिन्यू को चिकित्सा कौशल प्रदान किया, जबकि बाकी समय किताबें पढ़ने या खेती करने में व्यतीत करते थे। उनका समय आनंद और आनंद में व्यतीत होता था। केवल जब तक यह नए साल के करीब था, वह आखिरकार जिंगमेन द्वीप गया और गु के साथ दो दिन बिताए यानर। मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन का कारोबार हर बीतते दिन के साथ बेहतर और बेहतर होता जा रहा था। हर उत्पाद अभी भी कम आपूर्ति में था और बिक गया था, जैसे हर बार जब उन्हें अलमारियों पर रखा जाता है तो लूट लिया जाता है।
धन के संचय के साथ कांगजिया ने स्टार सिटी में जो समय बिताया वह भी कम और कम होता जा रहा था। देश भर के प्रांतों में शाखाएँ स्थापित करने के अलावा उन्होंने सरकार के साथ भूमि अधिग्रहण समझौते पर बातचीत करने के लिए अपना आधा समय शंघाई में बिताया, साथ ही नए मुख्यालय भवन और दो बड़े कारखानों की स्थापना के लिए निर्माण कंपनी से संपर्क किया। शानदार तांग निगम। साल के अंत के करीब छुट्टी के पहले दिन धनुष को एक अप्रत्याशित फोन कॉल आया। क्षमा करें, क्या आप ग्रैंड मास्टर धनुष हैं? फोन से एक युवक की डरपोक आवाज निकली। धनुष ने अपनी भौहें सिकोड़ी और पूछा, मैं धनुष हूं, क्या मैं पूछ सकता हूं कि तुम कौन हो? दूसरे पक्ष का स्वर स्पष्ट रूप से उत्साहित था और उसने तुरंत उत्तर दिया, मैं चेन टोंग ग्रैंड मास्टर हूं। चेन टोंग। धनुष दंग रह गया और अपने होश में वापस आने से पहले एक तक घूर रहा था क्योंकि उसे एहसास हुआ कि वह युवक चेन झिझोंग का बेटा था। उसने एक बार चेन झिझोंग को चेन टोंग का नाम लेते हुए सुना था। अचानक उसने एक फीकी मुस्कान बिखेरी और पूछा, क्या आपको मुझसे कुछ चाहिए? ग्रैंड मास्टर, मेरे पिताजी ने एक बार कहा था कि आप चमत्कार करने वाले डॉक्टर हैं, क्या आप मेरी सहायता कर सकते हैं? मेरे सहपाठी को अभी अभी अजीबोगरीब बीमारी हो गई है और यह अत्यधिक संक्रामक है और अब उसे बीजिंग वायरस अनुसंधान संस्थान में अलग रखा जा रहा है। क्या आप उसे बचा सकते हैं? अगर यह अजीब बीमारी जो उसने अनुबंधित की है बहुत संक्रामक है तो इसमें सरकारी एजेंसी के कुछ लोग शामिल होने चाहिए, है ना? निदान वास्तव में क्या है? उनकी ओर से कोई जवाब नहीं आया है। चेन टोंग ने कसैलेपन से उत्तर दिया। मैंने काफी पैसा खर्च किया और मुश्किल से ही कुछ समाचार प्राप्त कर पाया। ऐसा कहा जाता है कि नेशनल वायरस रिसर्च इंस्टीट्यूट के वायरोलॉजी विशेषज्ञ और प्रोफेसर अभी भी यह पता नहीं लगा सके हैं कि इस नए प्रकार के वायरस का निर्माण कैसे हुआ। हालांकि मैंने सुना है कि मेरी सहपाठी को गंभीर नोटिस दिया गया है और अगर इलाज के लिए कोई उपलब्ध साधन नहीं मिला तो वह ठीक नहीं हो सकती है। एक पल के लिए इसके बारे में सोचने के बाद धनुष ने फिर कहा, चलो इसे इस तरह से करते हैं। मैं अब बीजिंग जा रहा हूं और जब मैं वहां पहुंचूंगा तो हम विवरण पर चर्चा करेंगे। इसके अलावा मैं फ्लाइट टिकट बुक करने के बाद अपना फ्लाइट नंबर और आगमन का समय टेक्स्ट कर दूंगा। हाँ हाँ हाँ, धन्यवाद ग्रैंड मास्टर, चेन टोंग ने कृतज्ञतापूर्वक कहा। जैसे ही फोन कॉल समाप्त हुआ, धनुष ने युआन चुलिंग को फोन किया क्योंकि दोनों मूल रूप से स्टार सिटी में लौटने के लिए सहमत हो गए थे, जबकि उसे कुछ समय के लिए अपना गंतव्य बदलना होगा और उसके साथ वापस जाने में असमर्थ था। यह सुनने के बाद कि धनुष कुछ समय के लिए स्टार सिटी वापस नहीं जा सकता, युआन चुलिंग ने भी शंघाई में रहने का फैसला किया। वह जिस फिटनेस सेंटर के साथ छेड़छाड़ कर रहा था उसे नए साल के बाद व्यवसाय के लिए खोलने की योजना थी और उसने नए साल से पहले व्यवसाय शुरू करने का फैसला किया क्योंकि वह फिलहाल वापस नहीं आएगा। दिन के मध्य में धनुष बीजिंग हवाई अड्डे से बाहर चला गया और चारों ओर देखा। एक फिर उसने एक युवक को देखा जिसके बाल सफेद हो गए थे और एक सफेद कोट उसकी ओर थोड़ा दौड़ रहा था। वह अपने साथ दो छाते भी लाया था क्योंकि बाहर बारिश हो रही थी। चेन टोंग तांगजियो से पूछा। मैं चेन टोंग ग्रैंड मास्टर हूं, चेन टोंग ने जल्दी से कहा। पर तुम तुमने इतने कम कपड़े क्यों पहने हैं?
बीजिंग में तापमान शून्य से नीचे गिर गया है, कृपया मेरा डाउन कोट पहन लें। शिव को सौंप दिया। तांग जियो ने उसे रोकने के लिए अपना हाथ हिलाया। कैजुअल कपड़े पहने होने के बावजूद उसे बिल्कुल भी ठंड नहीं लग रही थी। वह अपनी वर्तमान खेती के साथ अपने आसपास के तापमान को आसानी से समायोजित कर सकता था। एक मुस्कान के साथ धनुष ने कहा, अगर मेरी याददाश्त सही ढंग से मेरी सेवा करती है तो आपके पिता ने कहा था कि आप विदेश में पढ़ रहे हैं। अब आप बीजिंग कैसे आए? चेन टोंग ने मुस्कुराते हुए कहा, मेरे परिसर में पाठ्यक्रम काफ़ी आरामदेह है, इसलिए मेरी छुट्टी जल्दी हो गई। चार दिन पहले मैं अपनी सहपाठी के साथ वापस बीजिंग गई क्योंकि उसका परिवार यहीं रहता है। हम मूल रूप से स्टार सिटी में लौटने से पहले कुछ दिनों के लिए अच्छी तरह से घूमने का इरादा रखते थे। किसने सोचा होगा कि यहाँ वापस हवाई जहाज़ में उसे तेज जलन वाला बुखार शुरू हो गया था जो जरा भी कम नहीं हुआ था। हमारे बीजिंग पहुँचने के बाद उसे अस्पताल भेजा गया और अंत में पता चला कि उसे वायरल बीमारी हो गई है। मैं खुद भी अलग थलग रहने वाला था, लेकिन मैंने मौके का फ़ायदा उठाया। आ, ठीक है, ग्रैंड मास्टर, मेरे सहपाठी के कारण यहाँ वापस आने वाली उड़ान के सभी यात्रियों को भी अलग किया जा रहा है। यहाँ तक कि डॉक्टर और नर्स सहित उसके संपर्क में आने वाले सभी लोगों को भी विमान से उतरने के बाद आइसोलेट कर दिया गया है। कितने लोग हैं? विशिष्ट संख्या तांग जियो से पूछा। दो सौ से अधिक लोग, चेन टोंग ने कहा। साथ ही उनमें से आधे से अधिक को तेज जलन वाला बुखार होने लगा, जो कि मेरे सहपाठी के लक्षणों के समान है। और तुम, क्या तुम ठीक हो? धनुष ने भौहें चढ़ाकर पूछा। अब यह अजीब है कि आप मुझसे पूछते हैं, चेन टोंग ने अपना सिर हिलाया। हालाँकि पिताजी ने मुझे बचपन से ही मार्शल आर्ट का अभ्यास करने के लिए मजबूर किया था और मेरी शारीरिक फिटनेस हमेशा अच्छी थी, लेकिन वायरस लार, हवा और संक्रमित के सीधे संपर्क में आने से फैल सकता है। वह और मैं प्रेमी हैं और हमने एक चुंबन भी साझा किया, लेकिन मुझे अब तक कुछ नहीं हुआ है। टैंग शिव ने चेन टोंग की कलाई पकड़ने के लिए अपनी भौहें टेढ़ी कर ली। उसकी नब्ज की जाँच करने के बाद उसने पाया कि वह वास्तव में वायरस के किसी भी लक्षण से संक्रमित नहीं था। ओह, धनुष ने चेन टोंग से ऊर्जा में उतार चढ़ाव की लहर महसूस की। उसने जल्दी से अपने गले में पहना हुआ लाल धागा खींच लिया और फिर देखा कि जिस ताबीज को उसने एक बार परिष्कृत किया था वह अब उसके द्वारा पहना जा रहा है। आपके पिताजी वास्तव में आपसे प्यार करते हैं, क्योंकि उन्होंने वास्तव में यह महत्वपूर्ण सुरक्षात्मक ताबीज दिया था जो मैंने उन्हें आपको दिया था। चलो, मुझे वायरस रिसर्च इंस्टीट्यूट ले चलते हैं। चेन टोंग कांप गया और जल्दी से बोला, ग्रैंड मास्टर, मैं वायरस रिसर्च इंस्टीट्यूट नहीं जा पाऊँगा। आप नहीं जानते, लेकिन बहुत सारे लोग वर्तमान में मुझे ढूंढ रहे हैं, जिनमें सार्वजनिक सुरक्षा ब्यूरो के लोग भी शामिल हैं। अगर वे मुझे पकड़ते हैं तो मुझे निश्चित रूप से हिरासत में लिया जाएगा और अलग थलग कर दिया जाएगा। और मैंने सुना है कि अगर वे इसका इलाज नहीं खोज पाते हैं तो यह मौत की सजा के बराबर है।
चेन टोंग का डर समझ में आता था। उन्होंने 2002 की उन घटनाओं को याद किया जब सार्स के कारण कई लोग अलग थलग पड़ गए थे और उनकी मृत्यु हो गई थी। जैसा कि वर्तमान में स्थिति है, चीन में बहुत से लोगों में संक्रामक रोगों का गहरा डर था और पहले जो हुआ वह एक आदर्श उदाहरण था क्योंकि विपत्तियाँ जो अतीत में आई थीं, हर बार जब वे फूटीं तो बहुत से लोग मारे गए। मेरे एक ग्रैंड शिष्य के रूप में आपके पास पर्याप्त साहस होना चाहिए, चेन टोंग। तुम्हारे पिताजी एक असली आदमी हैं, इस प्रकार उनके बेटे को किसी काम का नहीं होना चाहिए। मेरा विश्वास करो, मैं गारंटी दूँगा कि तुम सुरक्षित रहोगे। चेन टोंग ने सिर हिलाने से पहले एक पल के लिए झिझकते हुए कहा, मैं आप पर विश्वास करता हूँ क्योंकि आप वही हैं जो यह कह रहे हैं, ग्रैंड मास्टर। चलो, मेरी गाड़ी बाहर खड़ी है। तांग जियो ने संतोष के साथ सिर हिलाया। युवा होने के बावजूद चेन टोंग, जो उससे एक या दो साल छोटा लग रहा था, में ऐसा दुर्लभ साहस था। और विशेष रूप से उन्होंने उस पर विशेष रूप से भरोसा किया। एस्ट्रिस्क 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 एस्ट्रिस्क। राष्ट्रीय वायरस अनुसंधान संस्थान बीजिंग के सुदूर दक्षिण पूर्व उपनगर में स्थित था। साइट की सतह पर एक बड़ा रासायनिक संयंत्र था, लेकिन इंटीरियर एक बहुत ही सख्त संरक्षित वायरस अनुसंधान केंद्र था। घटनास्थल से दो किलोमीटर दूर सादे कपड़ों में पुलिस अधिकारी आसपास गश्त करते देखे गए, जबकि अंदरूनी हिस्से में सुरक्षा चौकियाँ भी थीं, जिन्हें विशेष रूप से कड़ी व्यवस्था की गई थी। झांग ले राष्ट्रीय वायरस अनुसंधान संस्थान के एक सुरक्षा दल के कप्तान थे और एक बार उल्लेखनीय सैन्य कारनामों के साथ एक उत्कृष्ट विशेष ऑप्स सैनिक थे। विश्वविद्यालय में अपनी प्रमुख पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्हें इस साइट के सुरक्षा कार्य के लिए सौंपा गया था। सबसे बाहरी स्तर के गेट के सामने खड़े होकर झांग ले की आँखों में एक चिंतित अभिव्यक्ति दिखाई दी। ऐसा इसलिए था क्योंकि एक भयानक नए प्रकार का वायरस सामने आया था और व्यापक रूप से वायरस का प्रकोप भी फैल गया था। पूरा अनुसंधान संस्थान अब एक भारी वातावरण से भर गया था। वह इस बात से अच्छी तरह वाकिफ था कि बाहर से आया कंटेनर ट्रक ऐसे लोगों को लेकर आया था जो वायरस से संक्रमित थे या संक्रमितों के करीबी संपर्क में थे। बाहर एक और कार है जो अस्पताल में भर्ती होने का अनुरोध कर रही है। उनके कमर पर संचारक के माध्यम से उनके सुरक्षा सहयोगी की आवाज प्रसारित की गई थी। उनके दस्तावेजों की जाँच करें और कार का निरीक्षण करें, चाहे उनके पास खतरनाक वस्तुएँ हों, झांगले ने डूबती आवाज में जवाब दिया। पिछली परीक्षा पद्धति के अनुसार आगे बढ़े और व्यापक निरीक्षण करें। और याद रखें कि कार के अंदर लोगों के संपर्क में न आएँ और हर समय गैस मास्क पहनें। समझा, संचारक से एक उत्तर आया। एक गहरी नजर डालने पर झांग लेई को अचानक धूम्रपान करने की इच्छा हुई, लेकिन वायरस अनुसंधान संस्थान के नियमों ने सबसे बाहरी द्वार से कम से कम दो किलोमीटर की दूरी पर धूम्रपान करने की मनाही की। एक पल के लिए विचार करने के बाद उसने स्थिति का जायजा लेने के लिए बाहर जाने का फैसला किया और अपने अवसाद को कम करने के लिए एक सिगरेट पी। कुछ मिनट बाद जब वह लगभग दो किलोमीटर दूर पहली नाकाबंदी रेखा से गुजर रहा था, कंटेनर ट्रक का निरीक्षण अभी अभी समाप्त हुआ था और उसे अंदर जाने दिया गया। कप्तान, काली सुरक्षा वर्दी पहने एक दर्जन से अधिक सुरक्षाकर्मियों ने उन्हें सलामी दी। सलामी लौटाने के बाद झांग लेई ने अपनी जेब से एक सिगरेट निकाली, उसे प्रज्वलित किया और दो गहरे कश लिए। फिर उसने बाकी का थैला दूसरों की ओर फेंक दिया और गहरी आवाज में पूछा, क्या वह आज का पहला ट्रक था?
यह चौथा ट्रक था, सुरक्षा गार्डों में से एक ने उत्तर दिया। झांग ली ने चुपके से अंदर की ओर आह भरी और एक कर्कश मुस्कान बिखेरी, अंदर संगरोध क्षेत्र शायद पर्याप्त नहीं है। तीन सौ लोग होने चाहिए जो पहले ही यहाँ भेजे जा चुके हैं, है ना? सुरक्षा गार्ड ने सिर हिलाया। रिकॉर्ड किए गए आंकड़ों के अनुसार यह ठीक तीन सौ उनतीस लोग होने चाहिए। मुझे डर है कि अगर अनुसंधान संस्थान के विशेषज्ञ वायरस के लिए एंटीवायरल दवा का अध्ययन करने में विफल रहते हैं तो पहला रोगी अधिक समय तक टिक नहीं पाएगा। साथ ही ओल्ड झांग, जो भोजन वितरण के लिए जिम्मेदार हैं, ने कहा कि तेज बुखार वाले संक्रमित रोगियों की संख्या बढ़कर बासठ हो गई है और उनमें से कुछ की हालत गंभीर है। झांग ली ने बात नहीं की। हालाँकि वह इस तरह के दृश्य का सामना नहीं करना चाहता था, लेकिन वह एक सुरक्षा सदस्य के अलावा और कुछ नहीं था। उसके पास बढ़ते ज्वार के खिलाफ खींचने की शक्ति नहीं थी। हाँक हाँक। एक सफ़ेद बीएमडब्ल्यू 525 सेडान धीरे धीरे सबके सामने आकर रुकी। झांग ली ने सिगरेट पर चुटकी ली और उसे पास के कूड़ेदान में फेंक दिया। वह फिर सफ़ेद बीएमडब्ल्यू 525 सेडान की ओर चला और बोला, नमस्कार कामरेड, कृपया मुझे अपने दस्तावेज़ दिखाएँ। चेन टोंग के बोलते ही खिड़की खुल गई। मैं चेन टोंग हूँ, मुझे अंदर जाना चाहिए और हमारे पास दिखाने के लिए कोई दस्तावेज़ नहीं है। झांग लेई का चेहरा खाली था। उसके बाद उसे कुछ याद आया जैसे उसने अपनी पिस्तौल निकाली और चेन टोंग पर अपनी काली थूथन का निशाना बनाया। उसी समय वह जल्दी से चार या पाँच कदम पीछे हट गया और चिल्लाया, कार से बाहर निकलो और निरीक्षण स्वीकार करो। सामने वाली यात्री सीट पर धनुष को देखने के लिए मुड़ा। कार से उतरने और झांग ले की ओर चलने से पहले धनुष ने अपना कंधा थपथपाया। फिर वह उससे कुछ मीटर की दूरी पर रुक गया और हल्के से कहा, मैं धनुष हूँ, एक प्रमाणित चीनी चिकित्सक। स्थिति को देखने के लिए मुझे वायरस अनुसंधान संस्थान जाने की आवश्यकता है। मुझे आशा है कि आप संस्थान के निदेशक से संपर्क कर सकते हैं और मेरे बारे में रिपोर्ट कर सकते हैं यदि यह आपके अधिकार क्षेत्र से बाहर है। शिव नामक एक युवक का कहना है कि उसके पास चीनी चिकित्सा विज्ञान का प्रमाण पत्र है और वह संस्थान में प्रवेश करना चाहता है। इसके अलावा वह अपने साथ एक वांछित चेन टोंग को भी लाया था। तांग जिउ, चीनी चिकित्सा विज्ञान, कहाँ से आया यह लापरवाह ढोंगी? इसे भूल जाइए, यदि वह संस्थान में प्रवेश करना चाहता है तो वह जो भी हो उसका अभी भी निरीक्षण किया जाना चाहिए। हो सकता है कि वह उस लड़के के साथ आने के बाद से संक्रमित हो गया है। उन्हें तुरंत पकड़े और व्यक्तिगत रूप से उन्हें हमारी हिरासत में ले जाएँ। कम्युनिकेटर से निर्देशक वेई की आवाज सुनाई दी। आदेश का पालन करने के बाद सीधे धनुष पर अपनी बंदूक तान दी। कॉमरेड, कृपया हमारे साथ सहयोग करें। हमारे वरिष्ठ ने पहले ही निर्देश दिया है कि आपका निरीक्षण किया जाना चाहिए और हमारी हिरासत में ले जाना चाहिए। तांग जिउ ने अपनी आँखें टेढ़ी कर लीं, जैसे भीतर एक ठंडी रोशनी फैल रही थी। हिरासत में अनुरक्षित, हिरासत में एस्कॉर्ट बयान के कई अर्थ थे, फिर भी इस स्थिति में इसका बिल्कुल अलग अर्थ था। वह संदिग्ध नहीं था, बल्कि मदद की पेशकश करने वाला एक डॉक्टर था। उसने एक चीनी चिकित्सक के रूप में अपनी पहचान भी दिखाई, फिर भी दूसरा पक्ष अप्रत्याशित रूप से इतना कठोर था जिससे वह बहुत क्रोधित हुआ।
वरुण गतिरोध के दौरान एक इंजन की दहाड़ दूर से आई क्योंकि एक दर्जन काले एसयूवी तेजी से तेजी से आ रहे थे, जैसे कि जंगली घोड़ों को बेकाबू धमकी दे रहे थे, क्योंकि वे उनकी ओर बढ़ रहे थे। एक युवक जो 26 या 27 साल का प्रतीत हो रहा था, दंत खुदनी काट रहा था, उसके कानों में दर्जनों कान की बालियाँ चुभ रही थीं और बाल धूप में हर रंग से सफ़ेद हो रहे थे, दरवाजों के व्यवस्थित खुलने के साथ नीचे आ गए। हालाँकि जब उसने अपनी आँखों के सामने यह दृश्य देखा तो उसने अचानक अपनी भौहें सिकोड़ लीं और चिल्लाया, अरे, एक अच्छा कुत्ता कभी सड़क पर नहीं आता। पक्ष में खो जाओ। अरे तुम बंदूक वाले बंदे, क्या तुम जानते हो कि यह युवा मास्टर कौन है? भाड़ में जाओ, नहीं तो मैं तुम्हारे कुत्ते की टांग तोड़ दूँगा। झांग लेई की अभिव्यक्ति में बदलाव था, लेकिन वह इस अजीबोगरीब युवक से निपटने के लिए बहुत आलसी था। हालाँकि युवक द्वारा लाए गए बीस से अधिक काले उपयुक्त पुरुषों ने उसे गुप्त रूप से सतर्क कर दिया, फिर भी। आपके लोग कौन हैं? यह एक निजी रासायनिक संयंत्र है। बाहरी लोगों को अंदर कदम रखना मना है। वह विचित्र युवक कुछ कदम आगे बढ़ा और उसका मज़ाक उड़ाते हुए बोला, मुझे यह कमबख्त बकवास मत करो। क्या आपको लगता है कि यह युवा मास्टर नहीं जानता कि यह साइट राष्ट्रीय वायरस अनुसंधान संस्थान है? इस झाओ युंडी ने यहाँ आने से पहले पूछा है। यह आप ही थे जिन्होंने मेरी बहन को पकड़ा और उसे यहाँ हिरासत में रखा। भाड़ में जाओ यहाँ से, वरना मैं अपने आदमियों से कहूँगा कि तुम्हारे कुत्ते की टांग तोड़ दें। झांग ले ने उसे शांत भाव से देखा और उसने तुरंत संचारक को उठाया और आदेश दिया, सबसे बाहरी नाकाबंदी लाइन पर अज्ञात लोगों के खतरों का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी और तीसरी टीम के सदस्यों को तुरंत भागना है। झाओ युंडी का चेहरा बदल गया और उसने झांग लेई को गुस्से से देखा। फिर वह मुड़ा और अपने पीछे एक अधेड़ उम्र के व्यक्ति पर चिल्लाया, हड़ताल के लिए तैयार। जो भी लड़ने की हिम्मत करे, उसे मारो और मुझे ब्लॉक करो। निष्क्रिय न रहें और यदि वे अपनी बंदूकों का उपयोग करने का साहस करते हैं तो गोली मार दें। उन्होंने मेरी बहन को पकड़ने की हिम्मत की और कहा कि वह वायरस की वाहक है। हम अगर यह पिता उसे नहीं बचा सका तो मैं अपना उपनाम बदल दूँगा। तुरंत 20 से अधिक गठीले आदमियों ने अपनी बंदूकों को अपनी कमर से बाहर निकाला और बेहद तेज गति से सुरक्षा ताले खोल दिए। उनकी लयबद्ध हरकतों और गंभीर माहौल ने झांग लेई के दिल को थोड़ा तंग कर दिया। वह एक विशेष ऑप्स सिपाही हुआ करता था और स्वाभाविक रूप से इन लोगों से एक सैनिक आभा महसूस कर सकता था। एक पल के चिंतन के बाद उन्होंने संचारक को उठाया और निदेशक वेई को बुलाया। युंडी होने का दावा करने वाला एक युवक है, जिसमें 20 से अधिक लोग बंदूकों से लैस हैं, जो अनुसंधान संस्थान की नाकाबंदी रेखा को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। मैं यहाँ एक सशस्त्र सुरक्षा दल की सहायता का अनुरोध करता हूँ। झाओ युंडी, वह जीवित पूर्वज यहाँ कैसे आ सकता है? झांग लेई की रिपोर्ट सुनकर निर्देशक वेई अचानक ज़ोर से चिल्लाए। कुछ सेकंड बाद वह फिर से बोला, उतावलेपन से काम मत करो, झांग लेई। आपको केवल उन्हें ब्लॉक करना होगा यदि झाओ युंडी नाकाबंदी रेखा को तोड़ना चाहता है।
लेकिन बंदूकें मत चलाओ। इस छोटे पूर्वज की बहुत शक्तिशाली पृष्ठभूमि है, मैं उसे भड़काने का जोखिम नहीं उठा सकता। मुझे इस बारे में अपने वरिष्ठों से निर्देश मांगना है। समझा, हालाँकि झांग लेई असंतुष्ट थे। निर्देशक वेई अपने परिवार की दूसरी या तीसरी पीढ़ी के ऐसे व्यक्ति से कैसे डर सकते थे? फिर भी उन्होंने बिना किसी सवाल के अपने कर्तव्यों का पालन किया। उसने लगभग 30 से 40 लोगों की दो सुरक्षा टीमों को खींचा और झांग युंडी के लोगों के खिलाफ टकराव का सामना करने के लिए खड़ा हो गया। झाओ युंडी का नाम सुनते ही धनुष ने गहरी सांस ली। उसने तांग वेई से उसके बारे में सुना था। यह लड़का बीजिंग में झाओ परिवार के मुखिया का जैविक पोता था, घमंडी, उग्र और परेशानी को भड़काना पसंद करता था। उसने बीजिंग में प्रमुख परिवारों के विभिन्न जूनियर्स को भी उकसाया था, जिसमें तांग और याओ परिवार के जूनियर्स भी शामिल थे। फिर भी वह हमेशा छोटे फायदे हासिल करने और बड़े नुकसान उठाने में सक्षम था। इंसानी खाल में एक शैतान जैसा था। लोगों के दो समूहों को देखकर, जो एक दूसरे का सामना कर रहे थे, धनुष ने अंदर की ओर आह भरी और एक अधिक दूर के स्थान की ओर मुड़ गया। हे हे हे, बड़ी, क्या तुमने इस मुसीबत को भी नहीं उकसाया? मैंने अभी अभी उसे आप पर बंदूक तानते देखा है। मुझे मत बताओ कि अब तुमने अपनी कमबख्त गेंदों को खो दिया है। क्या तुम भाग जाओगे? धनुष को दूर जाते देख झाओ युंडी जोर से चिल्लाया। वह रेशमी पैंट का राजा हो सकता है, लेकिन वह मूर्ख नहीं था। जो लोग राज्य की संस्था को तोड़ने के लिए बंदूकें लेकर आए थे, उन्हें आज की स्थिति को देखते हुए निश्चित रूप से गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। अगर बंदी उसकी सगी बहन नहीं होती तो वह ऐसी बेवकूफी कभी नहीं करता। हालाँकि अगर उस आदमी की ओर इशारा किया गया था, जिसकी पृष्ठभूमि भी एक शक्तिशाली पृष्ठभूमि थी, तो कोई और होगा जो संकट को साझा करने में उसकी मदद कर सकता था। तांग जियो की गति रुक गई। उस पर एक नजर डालने के बाद उसने अपना मोबाइल फोन निकाला और अपनी आंटी टैंग मिन का सेल नंबर डायल किया। कॉल कनेक्ट होने के बाद वह पहले बोला, आंटी, मैं बीजिंग वायरस रिसर्च इंस्टीट्यूट के बाहर हूँ। क्या मैं आपको प्रभारी व्यक्ति से संपर्क करने के लिए परेशान कर सकता हूँ? मुझे संक्रमित मरीजों की स्थिति की जांच करने के लिए अंदर जाने की जरूरत है। इस समय टैंग मिन अपने पिता के एक कॉल के कारण टैंग परिवार के पैतृक निवास के रास्ते जा रही थी, जिसमें कहा गया था कि उसे उससे बात करने के लिए कुछ चाहिए। हालाँकि उसके पिता ने यह नहीं बताया कि मामला क्या था, वह थोड़ा अनुमान लगा सकती थी, क्योंकि यह बीजिंग के प्रमुख परिवारों से संबंधित होना चाहिए जिन्होंने याओ परिवार की संपत्तियों को विभाजित करना शुरू कर दिया और सदस्यों द्वारा छोड़े गए पदों के लिए प्रतिस्पर्धा शुरू कर दी। याओ परिवार। इस समय तांग परिवार सबसे आगे था जिसने याओ परिवार को नष्ट कर दिया और केक से सबसे अधिक लाभ उठाने के लिए बाध्य था। हालाँकि तांग मिन ने कभी उम्मीद नहीं की थी कि उसका भतीजा धनुष न केवल राजधानी आया बल्कि वायरस अनुसंधान संस्थान भी गया। वह संस्थान के प्रमुख निदेशक वेई शिकिंग को जानती थी, क्योंकि जब वह व्यक्ति दूसरों द्वारा दबाया जाता था तो वही उसकी मदद करती थी, अन्यथा उसके लिए वायरस अनुसंधान संस्थान का निदेशक बनना असंभव होता। कोई बात नहीं, मैं वायरस रिसर्च इंस्टीट्यूट के निदेशक वेई शियाकिंग को तुरंत फोन करूंगा। लेकिन श्योर, आप राजधानी में कब आए और सबसे पहले आप वायरस अनुसंधान संस्थान क्यों गए? आप जानते हैं कि हाल ही में एक बहुत ही संक्रामक वायरस का प्रकोप हुआ है।
आप आप उस मामले के लिए नहीं आए, क्या आपने? टैंग मिन ने पहले इसे गंभीरता से नहीं लिया था, लेकिन जितना अधिक वे बात करते थे, उसे और अधिक एहसास हुआ कि यह महामारी के मामले से संबंधित था। आंटी, मैं वास्तव में इस बार महामारी के लिए आया था, धनुष ने कहा। जब हम बाद में मिलेंगे तो मैं आपसे विस्तार से बात करूँगा, क्योंकि मैं अभी व्यस्त हूँ। ज़रूर आंटी जानती हैं कि आपको एक चमत्कारी डॉक्टर के रूप में जाना जाता है, लेकिन आपको इस मुद्दे को हल्के में नहीं लेना चाहिए। यह वायरस का मामला कोई मजाक नहीं है, इस बात की संभावना है कि यदि आप थोड़े से भी लापरवाह हैं। आह पी एच पा। अब मैं बकवास कर रहा हूँ। ज़रूर इसके बारे में बात करते हैं, बस उस मामले को अनदेखा करें और इसे दूसरों पर छोड़ दें। अब जबकि हमारे परिवार के पास बड़ी फसल है, मुझे यकीन है कि अगर आप मदद करने के लिए आते हैं तो हमें छोटे फायदे मिल सकते हैं, तांग मिन ने जल्दबाजी में कहा। ये छोटे फायदे क्या हैं? बिल्कुल, तांग जिउ से असामान्य लहजे में पूछा। याओ परिवार वर्तमान में राजधानी से हट रहा है, तांग मिन ने कहा। कई प्रमुख परिवार चुपके से उन संपत्तियों पर कब्जा कर रहे हैं जो याओ परिवार की संपत्ति हुआ करती थीं, और उनके सदस्यों द्वारा छोड़ी गई खाली सीटों को भी निशाना बनाया जा रहा है और उनके द्वारा लड़ाई लड़ी जा रही है। धनुष अचानक समझ गया और मुस्कुराते हुए बोला, आंटी, आपके साथ उन मामलों को निपटाना मेरे लिए ठीक है। मैं केवल तभी मदद कर सकता हूं जब यह युद्ध और हत्या से संबंधित हो, क्योंकि मैं राजनीति को बिल्कुल नहीं समझता। शिव के उत्तर का अर्थ सुनकर तांग मिन ने झिझकते हुए पूछा, क्या आप वास्तव में अपना विचार नहीं बदलेंगे, शिव? मैं अपना विचार नहीं बदलूंगा और नहीं बदल सकता हूं। संक्रमितों में से कोई है जिसकी मुझे मदद करनी है, धनुष ने उत्तर दिया। वो व्यक्ति कौन है? तांग मिन ने जल्दी से पूछा। यह मेरे ग्रैंड शिष्य का दोस्त है, मुझे लगता है कि वह उसकी प्रेमिका होनी चाहिए, धनुष ने हंसते हुए कहा। यह मेरे इस महान शिष्य से पहली बार मिल रहा है और पहली बार उसने मदद मांगी। इसलिए आंटी, कृपया निर्देशक वेई से संपर्क करें क्योंकि मैं बहुत देर नहीं कर सकता। तो ठीक है, समाचार की प्रतीक्षा करें, टैंग मिन ने यह कहकर तुरंत फोन काट दिया। Asterisk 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 asterisk. Zhao Yundi चुपके से बातचीत को सुन रहा था जब धनुष ने अपनी चाची को फोन किया। वह पहले तो थोड़ा निराश हुआ, लेकिन फिर चुपके से यह सुनकर चौंक गया कि धनुष की चाची निर्देशक वेई से संपर्क कर सकती हैं। आखिरकार राष्ट्रीय वायरस अनुसंधान संस्थान की निदेशक सीट एक बहुत ही खास स्थिति थी और अपर्याप्त शक्ति और अधिकार वाले सरकारी अधिकारियों के लिए उस व्यक्ति तक पहुंच प्राप्त करना असंभव था। केवल कुछ विभागों के वे लोग जो देश में वास्तविक नियंत्रण रखते थे, वे शियाकिंग से संपर्क करने में सक्षम हो सकते हैं। उनका झाओ परिवार भी वेई शियाकिंग से सीधे संपर्क कर सकता था, लेकिन वह इस डर से और इंतजार नहीं कर सकता था कि उसकी बहन इस शापित वायरस अनुसंधान संस्थान में उसकी मृत्यु से मिल जाएगी। तुम्हारा नाम क्या है दोस्त? झांग युंडी ने अपनी ठुड्डी उठाई और धनुष को वापस चलते हुए देखकर पूछा। तांग जिउ तांग जिउ ने मुस्कराते हुए उत्तर दिया। तुम्हारी चाची का क्या काम है? क्या उसका अधिकार काफी बड़ा है? झांग युंडी ने सिर हिलाया। यदि नहीं तो चलो बस एक साथ काम करते हैं और अंदर से टूट जाते हैं। अगर बुरे से बुरे की बारी आती है।
मैं तुम्हें बाद में अपने एक भाई के रूप में ले लूँगा। हाँ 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 टैंग जियो अपनी हँसी नहीं रोक सका। अगर मैं चाहता तो मैं पहले ही अंदर प्रवेश कर चुका होता। वे इन अक्षम सैनिकों पर भरोसा करते हुए मुझे रोक नहीं पाएँगे। झाओ युंडी ने अपनी आँखें घुमाई। अगर यह कोई और होता जो अपने बारे में शेखी बघारता तो वह पहले ही उस आदमी को थप्पड़ मार देता, लेकिन वह धनुष को अब अपनी तरफ़ खींचना चाहता था, इसलिए उसने अवमानना को अंदर ही दबा दिया और कहा, यार, असली आदमियों को शेखी बघारने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपके पास गेंदे हैं तो आपको वह करना होगा जो आपको करना है। तो चलिए जल्दी से अंदर आते हैं। झांग युंडी के आक्रामक रवैये को नजरअंदाज करते हुए धनुष इसके बजाय झांग लेई को देख रहा था, जिसका चेहरा ठंडा था, और हल्के से पूछा, निदेशक वेई के कार्यालय से इस जगह तक कितना समय लगता है? शिव के सवाल का जवाब नहीं देना चाहता था, लेकिन वह अपने शब्दों से कुछ अलग महसूस कर सकता था। यह देखने की इच्छा रखते हुए कि धनुष क्या मज़ाक करेगा, उसने नमकीन के बिना उत्तर दिया, कार्यालय की इमारत तक पहुँचने के लिए पैदल चलने में बारह मिनट लगते हैं और कार से साढ़े चार मिनट लगते हैं। धनुष ने सिर हिलाया और फिर झाओ युंडी की ओर देखते हुए कहा, पाँच मिनट दीजिए। यदि वायरस अनुसंधान संस्थान के निदेशक पाँच मिनट के भीतर हमारे सामने नहीं आते हैं तो मैं आपके साथ अंदर जाने में सहयोग करूँगा। आप क्या सोचते हैं? झांग ले दंग रह गया। हालाँकि उसे अंदर से विश्वास नहीं हुआ, फिर भी उसने सहन किया और सिर हिलाया। इस समय वायरस अनुसंधान संस्थान के निदेशक कार्यालय के अंदर वे शियाकिंग ने झाओ परिवार के प्रमुख को सिर्फ़ यह बताने के लिए फोन किया था कि झाओ युंडी परेशानी पैदा करने आया है। झाओ परिवार के मुखिया से माफ़ी मांगने और उनके आश्वासन के बाद उनके दिल के अंदर का तनाव कम हो गया। हालाँकि इससे पहले कि उसके पास राहत की सांस लेने का समय होता, उसका मोबाइल फोन बज उठा। ओह, यह नंबर है। कुछ याद करने के बाद वे शियाकिंग ने तुरंत फोन उठाया और बोला, मंत्री तांग, क्या आपको मुझसे कुछ चाहिए? निर्देशक वेई, मुझे आपको परेशान करने की आवश्यकता है। मेरा भतीजा धनुष अब आपके वायरस अनुसंधान संस्थान के बाहर है। वह स्टार सिटी चीनी मेडिकल अस्पताल में एक चीनी चिकित्सक हैं और नई पीढ़ी के एक युवा दिव्य चिकित्सक के रूप में भी प्रसिद्ध हैं। मुझे आशा है कि आप उन्हें रोगियों और उनकी बीमारी का निदान करने में मदद करने के लिए साइट में प्रवेश करने की अनुमति दे सकते हैं। हो सकता है कि वह अपनी क्षमता को देखते हुए वायरस के बारे में पता लगा सके और स्थिति का समाधान खोजने में मदद कर सके। शिव के नाम का एक बार फिर उल्लेख सुनकर वे शियाकिंग का रंग अचानक से बदल गया। उसने बस महसूस किया कि नाम परिचित था, लेकिन उसे उम्मीद नहीं थी कि यह धनुष तान परिवार का धनुष है। याओ परिवार वर्तमान में जिस स्थिति में था, उसके बारे में उसने बहुत कुछ सीखा था और इसका सबसे अधिक श्रेय धनुष को अपने कार्यों से मिला था। इसके अलावा, धनुष को star city Chinese medical hospital में चमत्कारिक रूप से काम करने वाले युवा डॉक्टर के रूप में भी सम्मानित किया गया था, एक तथ्य जिसे वह एक पल पहले याद नहीं कर सका था। उसने एक पल के बाद बार बार सिर हिलाया और कहा, मंत्री टैंग, आप निश्चिंत हो सकते हैं कि मैं व्यक्तिगत रूप से मिस्टर टैंग को आमंत्रित करने के लिए दौड़ूँगा।
धन्यवाद, तांग मिन ने कहा। फ़ोन रखने के बाद वे शियाकिंग ने अपना कोट लेने में भी समय नहीं लगाया। उसने केवल अपना मोबाइल फ़ोन पकड़ा और बाहर की ओर भागा। वह राष्ट्रीय वायरस अनुसंधान संस्थान के निदेशक के रूप में अपनी वर्तमान स्थिति प्राप्त कर सका, एक ओर उसकी शैक्षणिक उपलब्धियों के कारण और दूसरी ओर यह तांग मिन के कारण था। उसकी पत्नी हाई स्कूल में तांग मिन की जूनियर थी और वह वह थी जिसने तांग मिन की मदद मांगी थी जब उसे कुछ शक्तिशाली सरकारी अधिकारियों द्वारा दबाया जा रहा था। इस प्रकार उस क्लेश के माध्यम से उसकी मदद की। इसलिए टैंग मिन उसकी संरक्षक थी। यह कहने की बात नहीं है कि उसका अधिकार उससे कहीं अधिक था। वायरस अनुसंधान संस्थान की परिधि के भीतर सबसे बाहरी नाकाबंदी रेखा पर झाओ युंडी ने अपनी घड़ी की ओर देखा। धनुष ने उससे जो पांच मिनट का जिक्र किया था उसमें से चार मिनट हो चुके थे और फिर भी उसने अब तक न तो भूत देखा और न ही छाया, जिससे उसकी अवमानना भी बढ़ गई। यार, समय लगभग समाप्त हो गया है। बस एक मिनट बचा है। मुझे तुमसे कहना है कि तेजी से आगे बढ़ो और मरो मत, क्योंकि समय पूरा होने पर हम जल्दी करेंगे। अंत में हम इसमें एक साथ हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता कि परिणाम क्या है। कैपिच। लोग कहते हैं कि जल्दबाजी बर्बाद कर देती है, धनुष ने ठंडेपन से कहा। समय अभी पूरा नहीं हुआ है। अगर निर्देशक वेई तब तक बाहर नहीं आए तो मैं निश्चित रूप से आपके साथ अंदर जाऊंगा। जब तक कुछ उम्मीद बाकी है तुम चलते रहना चाहते हो, झाओ युंडी ने ठंडेपन से गुनगुनाया। चूंकि आप इंतजार करना चाहते हैं तो मैं वास्तव में देखना चाहता हूं कि क्या वह उपनाम वेई है। उसके शब्द बीच रास्ते में अचानक रुक गए क्योंकि एक उज्ज्वल एसयूवी अचानक दिखाई दी और फिर दस सेकंड बाद सबके सामने रुक गई। वेई शियाकिंग ने फिर जल्दी से ड्राइवर की सीट से छलांग लगाई और लोगों के दो समूहों को एक दूसरे से भिड़ते हुए देखा, इससे पहले कि उसकी नजर अंतः धनुष पर पड़ी। उन्होंने धनुष के चेहरे को याद किया, जो तांग परिवार की इस पीढ़ी में सबसे निर्मम और चरित्र से निपटने के लिए कठिन था। इसके अलावा अफवाहों में यह था कि वह तांग परिवार द्वारा लापता होने और दो दशकों तक बाहर रहने के बाद अभी अभी पाया गया था। मुझे वास्तव में खेद है, मिस्टर टैंग। मुझे नहीं पता था कि यह आप पहले थे, इसलिए मैंने अपराध किया। मुझे आशा है कि आप मेरी अज्ञानता से परेशान नहीं होंगे। खुद की एक प्रमुख पहचान होने के बावजूद वे शियाकिंग ने इस समय विनम्रतापूर्वक अपने चेहरे पर पूर्ण क्षमाप्रार्थी अभिव्यक्ति के साथ काम किया। हमें समारोह में खड़े नहीं होना चाहिए, निर्देशक वेई तांग जिउ ने एक फीकी मुस्कान बिखेरी। मेरे आने का कारण यह है कि मैंने छूत की बीमारी के बारे में सुना और मुझे आशा है कि मैं कुछ मदद कर सकता हूँ। आप एक युवा दिव्य चिकित्सक हैं और मैंने पहले ही आपकी सत्यनिष्ठा और चिकित्सा विशेषज्ञता के बारे में सुना है, वे शिकिंग ने जल्दी से कहा। हमारे संस्थान के सभी विशेषज्ञ वर्तमान में काफी चिंतित हैं क्योंकि वे अभी भी वायरस का अध्ययन करने में असमर्थ हैं और यह कहां से उत्पन्न हुआ है। लेकिन मुझे विश्वास है कि हम आपकी मदद से निश्चित रूप से बहुत से लोगों को बचा पाएंगे। किनारे पर हालांकि झाओ युंडी यह देखकर चौंक गया था कि धनुष का फोन पांच मिनट के भीतर वेई शियाकिंग को लाने में सक्षम था। उसने दो आदमियों के बीच की बातचीत को सुनकर तुरंत अपनी आंखें मूंद लीं। अरे सरनेम वेई, मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप जैसा निर्देशक अप्रत्याशित रूप से लोगों के गधे को भी इस तरह से चूम सकता है। हो।
लेकिन यह दोस्त कितने साल का है? एक युवा दिव्य चिकित्सक? क्या मज़ाक? टैंग जिउ ने एक फीकी मुस्कान के साथ उसकी ओर देखा। क्या यह बंदा चेहरे पर एक तमाचा ढूंढ रहा है? जैसा कि अपेक्षित था, झाओ युंडी की बातें सुनकर वेई शियाकिंग गुस्से में दिखे। हालाँकि वह अपनी पहचान से काफ़ी डरता था, फिर भी उसने उसे डांटा, झाओ युंडी, मैंने पहले ही तुम्हारे दादाजी को फ़ोन कर दिया है और मुझे यकीन है कि वह जल्द ही तुम्हें वापस खींचने के लिए कुछ लोगों को भेजेगा। और शुरू में आप दिव्य डॉक्टर टैंग की स्थिति को कैसे समझ सकते हैं? अपने आदमियों को ले जाओ और जल्दी से यहाँ से निकल जाओ। नहीं तो झाओ परिवार तुम्हारी गांड नहीं बचा पाएगा अगर यहाँ मामला बड़ा हो जाता है। गुस्से में झाओ युंडे ने अपनी पिस्तौल पकड़ ली और वेई शियाकिंग पर निशाना साधा। वह फिर गुस्से से गुर्राया, उपनाम वी. शर्म से अपना चेहरा मत पोंछो। मुझे आज ही अपनी बहन को वापस लाना चाहिए, नहीं तो देखो कि मैं तुम्हारे वायरस अनुसंधान संस्थान को कैसे नष्ट कर देता हूँ। वे शियाकिंग को झाओ युंडी का डर नहीं था क्योंकि उसने बंदूक से इशारा किए जाने के बावजूद अपनी छाती को सीधा कर लिया और फिर सख्ती से चिल्लाया, मुझे पहले से ही पता है कि तुम बेलगाम और उग्र हो, झाओ युंडी। आपको राजधानी की सबसे बड़ी रेशमी पतलून कहा जा सकता है। लेकिन अगर आप देश की इस महत्वपूर्ण संस्था पर खुलेआम हमला करते हैं तो आप किस तरह के भाग्य का इंतज़ार कर रहे हैं, इसके बारे में स्पष्ट रूप से सोचें। झाओ परिवार बहुत शक्तिशाली हो सकता है, लेकिन वे केवल आपके अकेले के लिए राज्य द्वारा दबाए जाने का जोखिम नहीं उठा सकते। अपनी बंदूक नीचे रखो और अपने आदमियों के साथ निकल जाओ। झाओ युंडी ने जल्दी से सेफ्टी लॉक खोला और ट्रिगर दबा दिया। टकराना। शियाकिंग के माथे पर लगी। धनुष जो बगल में खड़ा था, ने तुरंत अपनी भौहें सिकोड़ ली और अपना हाथ लहराया। गोली तब उनकी तर्जनी और मध्यमा अंगुली के बीच फंस गई थी, जिससे वेई शियाकिंग पर कोई आपदा नहीं आई। इससे पहले धनुष ने झाओ युंडी के रेशमी पैंट वाले रवैये को नापसंद किया था, लेकिन अब वह वास्तव में उससे घृणा करता था। अपने परिवार की शक्ति पर भरोसा करके हत्या का सहारा लेना एक ऐसी कार्रवाई जिसे धनुष वास्तव में हे दृष्टि से देखता था। यदि वह स्वयं बहुत सक्षम होता तो अपने परिवार की सुरक्षा पर भरोसा किए बिना यदि वह चाहता तो हत्या का सहारा ले सकता था। लेकिन उसकी कार्रवाई अब बस खुद के लिए आपदा बन गई और अपने ही परिवार पर आपदा का निर्देश दिया। कैसा मूर्ख है, धनुष के मुँह से एक ठंडी गुनगुनाती हुई आवाज़ आई। गोली चली गई थी, यह कुछ ऐसा था जिसकी झाओ युंडी को उम्मीद नहीं थी। फिर उसकी नज़र तांग जिउ की उंगलियों के बीच फंसी गोली पर पड़ी। अविश्वास तुरंत उसके चेहरे पर झलक आया। यह एक फ़िल्म की तरह था जब मुख्य पात्र ने अपनी उंगलियों के बीच एक गोली पकड़ी। लेकिन हकीकत में कोई ऐसा कैसे कर सकता है? क्या वह क्या वह सपना देख रहा था? वे शियाकिंग को भी लकवा मार गया था क्योंकि उसने कभी नहीं सोचा था कि झाओ युंडी वास्तव में उसे गोली मारने की हिम्मत करेगा। उसने तांग जिउ की उंगलियों के बीच गोली को देखा और उसका सूखा गला कुछ बार लड़खड़ाया, जबकि उसके बगल में झांग ले ने पहले से ही अपनी बंदूक झाओ युंडी पर निशाना साधा था, जिस क्षण साथी ने अपनी बंदूक निकाली। अगर धनुष झाओ युंडी को रोकने के लिए आगे नहीं बढ़ रहा होता तो हो सकता है कि उसने पहले ही गोली मारकर उसकी हत्या कर दी होती। वास्तव में क्या हुआ? निर्देशक पर निशाना साधी बंदूक में गोली कैसे नहीं लगी? क्या झाओ युंडी की बंदूक नकली थी?
शिव की उंगलियों के बीच की वस्तु को देखकर उसका चेहरा सदमे से भर गया। खाली हाथ पकड़ी गोली। क्या उसकी आंखों पर भ्रम छा गया था या वह कोई सपना देख रहा था? इस समय उनके साथ के बाकी लोग भी धनुष की हरकत से हैरान थे। उनके चेहरे अविश्वास से रंगे हुए थे, क्योंकि उनमें से कुछ ने यह सुनिश्चित करने की कोशिश करते हुए अपनी आंखें भी मली कि वे कोई भ्रम तो नहीं देख रहे थे। आखिरकार हर कोई आखिरकार अपने होश में आ गया और महसूस किया कि वे चीजों की कल्पना नहीं कर रहे थे, यह वास्तव में वास्तविक था। गाली देने और गोली पकड़ने के बाद धनुष ने झाओ युंडी के हाथ में पिस्तौल पकड़ ली। उसने ठंडी सूंघी और कहा, राजधानी के सभी महान रेशम पैंट कुछ और नहीं बल्कि मूर्ख हैं जो केवल शेखी बघारना और बहादुरी का काम करना जानते हैं। यदि इस समय आपके झाओ परिवार द्वारा प्रदान किया गया आश्रय नहीं होता तो मुझे नहीं पता कि आपके विद्रोही व्यवहार के कारण आप कितनी बार मर चुके होते। यदि आप खेलना चाहते हैं तो किसी और को परेशान न करें, क्योंकि मैं आपका साथ दूंगा। मैं वास्तव में नहीं मानता कि आपका झाओ परिवार याओ परिवार से ज्यादा मजबूत है। झाओ युंडी दंग रह गया। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि धनुष वास्तव में अपने भाले का निशाना उस पर लगा रहा था। वह अब तक धनुष की पहचान का पता नहीं लगा पाया था, लेकिन जब उसने यहाँ आने के समय को याद किया, जब झांग ली भी धनुष पर अपनी बंदूक तान रहा था, तो वह तुरंत गुस्से में आ गया। उसने सोचा कि वायरस अनुसंधान संस्थान के निदेशक को फोन करने में सक्षम होने के लिए धनुष के पास केवल एक अच्छी चाची थी। कमबख्त बेवकूफ गधे, आप मांग रहे हैं। पा। तांग जियो ने उसके चेहरे पर थप्पड़ मारा। जैसे ही वे बीस गठीले आदमी आगे बढ़ने वाले थे, झांग ली ने अपने सुरक्षा दल के सदस्यों को आगे बढ़ाया और स्थिति गतिरोध में बनी रही। आप सब वह पा। एक बार फिर तांग जियो ने झाओ युंडी के चेहरे पर थप्पड़ मारने के लिए फिर से अपने हाथ का इस्तेमाल किया। जितनी बार झाओ युंडी ने चिल्लाने के लिए अपना मुंह खोला, धनुष से उसे मिलने वाले थप्पड़ों की संख्या बढ़ गई। वह सख्त रूप से वापस लड़ना चाहता था, फिर भी धनुष द्वारा उसे लगातार थप्पड़ मारा गया। यह तब तक नहीं था जब तक कि उसे एक दर्जन से अधिक बार थप्पड़ नहीं मारा गया था कि वह गुस्से के कारण लगभग अपना विवेक खो बैठा था, क्योंकि उसने अपनी पूरी ताकत लगा दी थी और अपने आदमियों को हमला करने का आदेश देने की कोशिश की थी। दुर्भाग्य से उसके लिए चिल्लाने के लिए पर्याप्त समय नहीं था क्योंकि उसके चेहरे पर और भी थप्पड़ पड़े। बम! टैंग जियो के थप्पड़ इतने भयंकर थे कि वह अपने बट पर गिर गया। उसने अब बोलने की हिम्मत नहीं की और केवल धनुष को एक जानलेवा चकाचौंध मार सकता था। वह चाहता था कि वह अपने कंडरा खींच सके, अपनी हड्डियों को काट सके और अपनी राख बिखेर सके। धनुष ने जानबूझकर अपना हाथ फिर से उठाया और उपहास किया, मुझे वास्तव में आपको पीटने का मन नहीं कर रहा था, लेकिन आपके झाओ परिवार के मेरे तांग परिवार के साथ अच्छे संबंध हैं, इसलिए मैं केवल इस बार आपको बचा सकता हूँ। लेकिन यह मत सोचो कि दूसरी बार कभी नहीं होगा। यदि आप अभी भी नहीं जानते हैं कि कैसे ठीक से कार्य करना है और कब आगे बढ़ना है और पीछे हटना है, तो झाओ परिवार पर आने वाली आपदा से बचने के लिए मुझे खुद को मारने में कोई आपत्ति नहीं है। शियाकिंग को देखा और कहा, निदेशक वेई, लोगों को बचाना आग से लड़ने जैसा है।
मुझे आशा है कि आप उसके स्तर तक नहीं गिरेंगे क्योंकि वह और कुछ नहीं बल्कि अपने परिवार द्वारा बिगाड़ा गया एक बव्वा है। खाते को लिखने के मूल्य के रूप में पहले बुलेट पर विचार करें। आप क्या सोचते हैं? शिव को खामोशी से देखने के बाद वे शियाकिंग ने अंत में गहरी सांस ली और कहा, ठीक से कहूँ तो मुझे इस मामले को आगे बढ़ाना चाहिए क्योंकि उन्होंने ही मुझे गोली मारी थी। लेकिन मैं इस मामले को तुम्हारे चेहरे के कारण जाने दूँगा। लेकिन अगर वह फिर से मुसीबत खड़ी करने की हिम्मत करता है तो मैं नरक के राजा को एक साथ देखने के लिए उसे अपने साथ घसीटने के लिए तैयार हूँ। टैंग जिउ ने जवाब में सिर हिलाया। उसने फिर झाओ युंडी को लात मारी और ज़ोर से चिल्लाया, तुम यहाँ किस लिए घूर रहे हो? हाथापाई। झाओ युंडी को डर था कि धनुष उसे फिर से मारेगा, लेकिन फिर यहाँ आने के अपने उद्देश्य को याद किया और वापस चिल्लाया, नहीं, मैं नहीं जाऊँगा। मेरी बहन संक्रमित है और अभी भी अंदर है। मैं उसे यहाँ बेबस होकर मरते हुए नहीं देख सकता। अगर आपको गेंदें मिली तो बस मुझे मार डालो। एक पल के लिए चुप रहने के बाद धनुष ने अचानक झाओ युंडी द्वारा लाए गए उन लोगों को देखा और उनसे गहरी आवाज़ में बात की, मुझे परवाह नहीं है, अगर आप सभी झाओ परिवार की निजी ताकत हैं, नहीं मुझे परवाह है, आप कौन हैं, इसके बारे में यदि आप झाओ युंडी और एससीआरएम के लिए अदालती मुसीबत नहीं चाहते हैं तो अपनी बंदूकें नीचे रखें। हम वह एक छोटा सा बदमाश है, लेकिन आप सब नहीं हैं। आपको पता होना चाहिए कि आज के कार्यों के लिए आपको कितने गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। बीस गठीले आदमियों ने निराश होकर देखा। उन्हें स्थिति की गंभीरता का एहसास कैसे नहीं हुआ? फिर भी उन्हें झाओ युंडी के आदेशों का पालन करना पड़ा। इस प्रकार वे केवल खुद को तैयार कर सकते थे और ज्वार के साथ जा सकते थे। तुरंत उन सभी ने झाओ युंडी को देखा और उसके फैसले का इंतज़ार करने लगे। युंडी के चेहरे पर एक बादल लेकिन फिर भी झिझक के भाव देखे जा सकते थे। ज़मीन से उठने और हाथ हिलाने से पहले वह आधा मिनट से ज़्यादा हिचकिचाया, आप सभी वापस जाओ। जल्दी से वे बीस हट्टे कट्टे आदमी चले गए। उसके बाद झाओ युंडी ने टैंग जियो पर एक नज़र डाली। हालाँकि उसके चेहरे पर अब भी गुस्सा था, उसने ज़बरदस्ती अपने आप को वापस पकड़ लिया और चिल्लाया, मैंने पहले ही उन्हें जाने का आदेश दे दिया था, लेकिन मुझे अभी भी अंदर जाना होगा क्योंकि मुझे अपनी बहन को इस जगह से अभी और अभी ले जाना है। मैं उसके बिना इस जगह को कभी नहीं छोड़ूँगा। उस पर ध्यान देने के लिए बहुत आलसी महसूस करते हुए धनुष ने अपना सिर घुमाया और वेई शियाकिंग की ओर देखते हुए कहा, चलो अंदर चलते हैं। लोगों को बचाना ही मायने रखता है। वेई शियाकिंग ने प्रतिक्रिया में जल्दी से सिर हिलाया और धनुष और चेन टोंग को लिया, जिनके चेहरे पर विस्मय था। वे जल्दी से संस्थान में दाखिल हुए और अंत में संस्थान के संगरोध क्षेत्र में सात से अधिक मिनट बाद पहुँचे। दिव्य डॉक्टर टैंग खुफिया एजेंसी की जाँच के अनुसार कुल तीन सौ उनतीस लोग ऐसे रहे हैं, जिनका संक्रमित लोगों के साथ निकट संपर्क था और 60 से अधिक पहले से ही तेज बुखार के लक्षणों से पीड़ित हैं और उनके संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। हमने देश भर में बहुत से विशेषज्ञों को भी नियुक्त किया है, लेकिन यह अफसोस की बात है कि हम अभी तक वायरस की उत्पत्ति का पता लगाने में सक्षम नहीं हैं और साथ ही संक्रमित का इलाज कैसे किया जाए, इसका समाधान भी नहीं खोज पाए हैं।
शिकिंग। धनुष ने चेन टोंग को देखा और पूछा, तुम्हारे सहपाठी का नाम क्या है? यह झाओ टिंगटिंग है, चेन टोंग ने जल्दी से जवाब दिया। टिंगटिंग नाम की इस लड़की के पास ले चलो, धनुष ने वेई शियाकिंग से बात की। वह दिखाई देने वाली पहली वायरस वाहक है और शायद कुंजी उसके पास है। मैं भी आ रहा हूँ, तुरंत झाओ युंडी चिल्लाया। आप क्या कर सकते हैं? धनुष ने अपनी भौहें सिकोड़ी और ठंडेपन से कहा। बस बाहर प्रतीक्षा करें। झाओ टिंगटिंग मेरी बहन है, इसलिए मुझे स्वाभाविक रूप से तुम्हारे साथ जाना चाहिए, झाओ युंडी ने ज़ोर से कहा। उसके रहस्योद्घाटन ने धनुष को खालीपन से घूरने पर मजबूर कर दिया और चेन टोंग का चेहरा अविश्वास से भरा हुआ था। वह और झाओ टिंगटिंग सहपाठी थे और दोनों विदेश में एक ही विश्वविद्यालय में पढ़े थे। यह तब था जब वे एक दूसरे के प्यार में पड़ गए और प्रेमी बन गए। यह सिर्फ़ इतना था कि उनके रिश्ते को अभी तक उनके परिवारों द्वारा आधिकारिक रूप से मान्यता नहीं दी गई थी। इस बार झाओ टिंगटिंग के साथ बीजिंग जाने का कारण भी उनके परिवार से मिलना था। उसने शायद ही कभी झाओ टिंगटिंग को अपने परिवार का ज़िक्र करते हुए सुना और सोचा कि वह सिर्फ़ एक धनी परिवार से आई है और बड़ी हुई है। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह बीजिंग के झाओ परिवार की वंशज निकलेगी। मुझे परवाह नहीं है कि झाओ टिंगटिंग कौन है, तांग जिउ ने उदासीनता से कहा। वह अब वायरस की वाहक है और मेरे अलावा किसी को भी उसे देखने की अनुमति नहीं है। इसलिए आज्ञाकारी बनो और बाहर प्रतीक्षा करो। तुम झाओ युंडी गुस्से से उबल रहा था। टैंग शिव ने अपना हाथ उठाया, उसे डराते हुए जैसे ही वह कुछ कदम पीछे हटे। दो मिनट बाद टैंग शिव कई लोहे के फाटकों से गुजरा और बायोहाजर्ड सुरक्षात्मक सूट पहने एक स्टाफ सदस्य के साथ गलियारे में चला गया। पारदर्शी खिड़कियों के माध्यम से उन्होंने देखा कि प्रत्येक कमरे में दो लोगों का कब्जा था और वे निराश और निराश दिख रहे थे। संगरोध क्षेत्र के भीतर सबसे गहरी जगह में सुंदर झाओ टिंगटिंग ने कोने में बिस्तर पर झुकते हुए अपने घुटनों को टिका लिया। उसका रंग असामान्य लालिमा से रंगा हुआ था और उसके होंठ थोड़े बैंगनी थे। वह शून्य रूप से घूर रही थी और थोड़ी टेढ़ी भौहों के साथ अचंभे में थी। डिंग! शिव के प्रवेश करते ही आइसोलेशन रूम का दरवाज़ा खुल गया, जबकि बायोहाजर्ड सुरक्षात्मक सूट में स्टाफ सदस्य ने दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया। तुम? झाओ टिंगटिंग ने धीरे से उसे उठाया और आश्चर्य से देखा। क्या आप झाओ टिंगटिंग चेन टोंग के सहपाठी हैं? धनुष ने मुस्कुराते हुए पूछा। उसने जवाब में सिर हिलाया। मानो कुछ समझ में आ रहा हो, वह अचानक बिस्तर से उठी, कोने में जाकर चिल्लाई, मेरे पास मत आना। आपको अंदर किसने जाने दिया? मैं मैं एक वायरस से संक्रमित हो गया हूँ। जल्दी से बाहर निकलो। कितनी अच्छी नैतिकता और चरित्र है, तांग जिउ ने प्रशंसा की। आपकी अपनी सुरक्षा की अभी गारंटी नहीं है, लेकिन आप अभी भी दूसरों के बारे में सोचते रहते हैं। आप में से यह बहुत महान है, मेरे ग्रैंड शिष्य की पत्नी के रूप में मुश्किल से ही योग्य है। धनुष कोने में बिस्तर की ओर चला गया और उसने झाओ टिंगटिंग की रिक्त अभिव्यक्ति को देखा और कहा, मैं अपना परिचय देना भूल गया, मैं चेन टोंग का ग्रैंड मास्टर हूँ। यदि मेरा अनुमान सही है तो आपको उसकी प्रेमिका होनी चाहिए, क्योंकि उसने बीजिंग में रहने के लिए इतना बड़ा जोखिम कभी नहीं उठाया होता और मुझसे संपर्क नहीं किया होता और मदद नहीं मांगी होती। टिंगटिंग की आँखों में अविश्वास भर गया और जवाब में वह बुदबुदाई, मुझे पता है कि चेन टोंग के पास एक ग्रैंड मास्टर है जो उनके डैड का मास्टर है।
परंतु आप आप कहना चाहते हैं कि मैं बहुत छोटा हूँ, है ना? धनुष ने हँसी के साथ टिप्पणी की। झाओ टिंगटिंग ने बिना किसी हिचकिचाहट के सिर हिलाया। शिव ने कहा, विशेषज्ञता के कई क्षेत्रों में एक कहावत है कि एक व्यक्ति जिसने एक निश्चित ऊंचाई हासिल की है, वह मास्टर बन सकता है और दूसरों को सिखा सकता है। मैं कुछ पहलुओं में काफ़ी विशेषज्ञ हूँ और मुझे अपने से बड़े शिष्य मिले हैं। इसे एक स्पष्ट प्रमाण माना जा सकता है। एक हैरान अभिव्यक्ति के साथ झाओ टिंगटिंग ने उत्सुकता से टैंग शिव को देखा और पूछा, आप किस क्षेत्र में विशेषज्ञ हैं? मार्शल आर्ट। मैं चीनी चिकित्सा क्षेत्र जैसे कई पहलुओं में काफ़ी शक्तिशाली हूँ। उनके स्थान पर आने में सक्षम होने के लिए मुझे यह समझाना चाहिए कि बहुत से लोग इस क्षेत्र में मेरी विशेषज्ञता को पहले ही पहचान चुके हैं। वैसे भी आपको मेरे द्वारा संक्रमित होने के बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर मुझमें पर्याप्त आत्मविश्वास नहीं होता तो मैं इस तरह कपड़े पहनकर नहीं आती। झाओ टिंगटिंग बिस्तर से उठने से पहले झिझक रहे थे। केवल उसकी शारीरिक स्थिति अब बहुत कमज़ोर हो गई थी और वह लगभग ज़मीन पर गिर पड़ी थी। धनुष ने उसे सहारा देने के लिए जल्दी से काम किया और उसकी नाड़ी की जाँच करने से पहले उसे वापस बिस्तर पर बैठा दिया। ओह! अपने आध्यात्मिक ज्ञान के निरीक्षण के माध्यम से धनुष ने झांग टिंगटिंग के गुर्दे में अप्रत्याशित रूप से गहरे हरे रंग के गैसीय पदार्थ का एक द्रव्यमान पाया और बहुत धीमी गति से निकटतम रक्त वाहिकाओं पर आक्रमण किया। यह रक्त के साथ उसके पूरे शरीर में फैल गया और अपने साथ एक अजीबोगरीब गंध लेकर आया। गंध को आम लोग नहीं सूंघ सकते थे, लेकिन धनुष अपनी सूंघने की तीक्ष्ण समझ से इसे सूंघ सकता था। इसके अलावा उसकी नाड़ी कुछ असामान्य थी, न कि बुखार के कारण। यह एक सामान्य व्यक्ति की तुलना में कुछ गुना अधिक शक्तिशाली था। क्या तुम दर्द सह पाओगे? दर्द दर्दनाक होगा और इसे सहना किसी के लिए भी मुश्किल होगा। अपना हाथ छुड़ाने के बाद टैंग जियो से यह पूछना सहन नहीं हो रहा था। टिंगटिंग ने एक पल के लिए झिझकने के बाद धीमी आवाज़ में जवाब दिया, मैं हमेशा दर्द से डरता था क्योंकि मैं छोटा था, लेकिन अगर यह मुझे वायरस से ठीक कर सकता है तो मैं इसे सहन कर लूँगा। ईमानदारी से कहूँ तो मेरे पास एक सौ परसेंट आश्वासन नहीं है, क्योंकि विष आपके पूरे शरीर में रक्त वाहिकाओं के अंदर है, तांग जियो ने सिर हिलाया। लेकिन मैं गारंटी दे सकता हूँ कि मैं आपकी जान बचा सकता हूँ। यह सुनकर झाओ टिंगटिंग ने बिना किसी हिचकिचाहट के सिर हिलाया, कृपया इसे करें। धनुष ने अपना हाथ घुमाया और एक चांदी की सुई दिखाई दी और बिना किसी हिचकिचाहट के उसकी छाती के केंद्र एक्यूपॉइंट को भेद दिया। इसके तुरंत बाद उसके हाथों ने उसकी कलाइयों को पकड़ लिया और उसके शरीर में अपनी प्राइमल कैओस फोर्स को इंजेक्ट कर दिया, क्योंकि उसके अंगूठे ने उसकी नब्ज के खिलाफ दबाव डाला। एक आ टिंगटिंग के मुँह से एक कर्कश चीख निकली। उसे लगा जैसे दो तेज चाकू उसके हाथों में चुभ गए हों और तेज़ी से और तीव्र दर्द के साथ उसके कंधों की ओर तेज़ी से बढ़ते जा रहे हों। अगर उसने खुद को पहले से तैयार नहीं किया होता तो शायद दर्द ने उसे बेहोश कर दिया होता। टैंग जियो ने उसे एक गहरी नज़र से देखा और प्राइमल कैओस फोर्स की दो धाराओं को नियंत्रित करने पर ध्यान केंद्रित करने से पहले अपने दिमाग को तुरंत रोक लिया क्योंकि इसने बहुत ही कम समय में उसके गुर्दे तक बुलडोजर चला दिया। उसके बाद उन्होंने प्राइमल कैओस फोर्स के अत्यधिक बल का उपयोग करके गहरे हरे रंग के गैसीय पदार्थ को लपेटा।
बाहर टिंगटिंग के चेस्ट सेंटर एक्यू पॉइंट से चांदी की सुई बाहर निकली, एक तीखी गंध आने लगी और अंदर से उगलने लगी। केवल आधे मिनट में नीचे का सारा गहरा हरा गैसीय पदार्थ पूरी तरह से बाहर निकल गया। सहन करना। मुझे डर है कि अगर तुम अभी बेहोश हो गए तो तुम फिर से नहीं उठ पाओगे। अपनी उंगलियों को उसके माथे पर दबाकर धनुष ने अपने शरीर में प्राइमल कैओस फोर्स की दो धाराओं को एक में मिला दिया और उसे अपने शरीर की सभी दिशाओं में फैला दिया। यह एक पारे के तरल पदार्थ की तरह था, जो सभी दिशाओं में बिखर रहा था क्योंकि यह झाओ टिंगटिंग के शरीर में दस सेकंड से भी कम समय में फैल गया था। आ दर्द ऐसा था जैसे यह उसकी आत्मा की गहराई से आया हो, जिससे झाओ टिंगटिंग को लगा कि मर जाना बेहतर है। दर्द कुछ ऐसा था जिसे उसने अपने पूरे जीवन में कभी अनुभव नहीं किया था। उसे एक बार तीव्र अपेंडिसाइटिस हुआ था, लेकिन अब उसे जो दर्द महसूस हो रहा था, वह उस समय से कम से कम दस गुना अधिक था। उसका शरीर कांप रहा था और उसका चेहरा खून से रहित था। उसके गले से निकली चीख के साथ प्राइमल कैओस फोर्स एक जाल की तरह फैलती दिख रही थी, जो उसके शरीर के अंदर की अशुद्धियों को शुद्ध करती थी, जिसमें उसके खून के अंदर के हरे विषाक्त पदार्थ भी शामिल थे, जो सभी में खींचे गए और एकत्र किए गए, जब तक कि यह अंततः एक भूरे रंग का नहीं हो गया। तिल के आकार का काला पदार्थ। पा। जैसे ही धनुष ने झाओ टिंगटिंग की पीठ पर थप्पड़ मारा, वह अचानक दर्द के कारण लगभग बेहोश हो गई और भूरे रंग के काले पदार्थ को उल्टी करने के लिए अपना मुंह खोल दिया। जियो की आंखों में एक रोशनी चमक उठी। गहरे हरे रंग का गैसीय पदार्थ जो प्राइमल कैओस फोर्स द्वारा लपेटा गया था और अभी अभी स्रावित हुआ था, अब उसकी आंखों के सामने चुपचाप तैर रहा था। वह झाओ टिंगटिंग पर ध्यान नहीं दे सका, जो जोर से हाँफ रहा था और बिस्तर पर गिर पड़ा था और आगे बढ़कर उसे सूंघने लगा। उसने फिर एक और चांदी की सुई ली, ग्रे पदार्थ को उठाया और अपनी उंगलियों से हल्के से घुमाया, जैसे उसके चेहरे पर क्रोध का भाव दिखाई दिया। टिंगटिंग के शरीर में निश्चित रूप से विष का इंजेक्शन लगाया गया था। इसके अलावा इसमें कई अन्य पदार्थ भी मिलाए गए थे। उनमें से अधिकांश तो वह नहीं बता सका, लेकिन एक बात निश्चित थी कि उसमें एक विषैला सर्प पित्त था। कुछ मिनट आराम करो और फिर मुझे कुछ सवालों के जवाब दो। धनुष ने फिर चीनी मिट्टी के दो फूलदान निकाले और चीनी मिट्टी के बर्तन फूलदान में गहरे हरे रंग का गैसीय पदार्थ डाला, उसके ढक्कन बंद किए और फिर झाओ टिंगटिंग को देखा। एक एक मिनट में झाओ टिंगटिंग को ऐसा लगा जैसे वह अनगिनत सदियों से नरक में पीड़ित थी। वह लगभग पकड़ में नहीं आ रही थी और लगभग बेहोश हो गई थी, केवल यह महसूस करने के लिए कि भेदी तीव्र दर्द गायब हो रहा था। कुछ मिनटों के बाद दर्द एक ज्वार की लहर की तरह कम हो गया और ऐसा लगा कि उसका पूरा शरीर हल्का हो गया है, क्योंकि वह मुश्किल से उठने में खुद को सहारा दे रही थी। क्या आपने पर्याप्त आराम किया है? तांग जिउ से पूछा। थोड़े पीले चेहरे के साथ झाओ टिंगटिंग की आत्मा थोड़ी मुरझाई हुई लग रही थी, लेकिन उसके चेहरे पर अविश्वास के भाव थे और वह बुदबुदाई, यह वास्तव में अविश्वसनीय अविश्वसनीय है। मैं अपने शरीर की तरह महसूस करता हूँ। बीमार होने से पहले की तुलना में काफी बेहतर महसूस करता हूँ। मुझे लगता है कि मेरा पूरा शरीर बहुत तनाव मुक्त, गर्म और आरामदायक है।
ईमानदारी से कहूँ तो यह वास्तव में आपके लिए भेष में एक आशीर्वाद था, धनुष ने हँसते हुए कहा। जब मैंने आपके शरीर के अंदर के विष को हटा दिया तो मैंने आपके शरीर को गुजरने में मदद की। प्रक्रिया वास्तव में बहुत दर्दनाक है, लेकिन भविष्य में यह आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी। लेकिन आपको अभी भी अपने दिमाग को शांत करने और स्वस्थ होने की जरूरत है, क्योंकि आप अभी भी कुछ समय के लिए बहुत कमजोर रहेंगे। मेरे शरीर में विष निकाल दिया गया है। क्या मैं पहले से ठीक हूं? हैरान होकर झाओ टिंगटिंग से पूछा। हाँ, अब तुम ठीक हो, तांग जिउ ने सिर हिलाया। लेकिन झाओ टिंगटिंग का दिल हिल गया और उसने जल्दी से पूछा, लेकिन क्या आपको अभी भी स्त्री रोग का इलाज करना चाहिए? धनुष ने कहा। आह, झाओ टिंगटिंग ने कहा और उसके पीले चेहरे पर हल्की लालिमा थी। उसे एक स्त्री रोग संबंधी बीमारी हुई थी और अभी कुछ समय पहले ही उसे एक परीक्षा के माध्यम से पता चला। यह एक प्रकार का गुप्त स्त्री रोग संबंधी रोग है जो युवा महिलाओं को उनके फूलों की उम्र में अनुबंधित करता है। फिर भी यह वास्तव में धनुष द्वारा उजागर किया गया था, जिससे वह शर्मिंदा और शर्मीली हो गई थी। अरे, इसके बारे में ज्यादा मत सोचो। इसके अलावा शुरुआत करने के लिए डॉक्टरों के पास माता पिता जैसा दिल होता है, तांग जिउ ने हंसते हुए कहा। वैसे भी मेरे पास अब कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो मुझे आपसे पूछने की आवश्यकता है और आपको मुझे ईमानदारी से उत्तर देना चाहिए। यह आपके शरीर में भारी मात्रा में विषाक्त पदार्थों के होने के कारण से संबंधित है। हाव भाव में बदलाव के साथ झाओ टिंगटिंग ने तुरंत अपनी शर्मिंदगी दूर कर दी। उसने फिर एक गंभीर अभिव्यक्ति की और उत्तर दिया, कृपया पूछो। मैं जानना चाहता हूं कि क्या आपने विदेश से लौटने से पहले किसी विशेष चीज का सामना किया था, धनुष ने कहा और उसने जारी रखा। ऐसा इसलिए है क्योंकि विषाक्त पदार्थों को आपके शरीर में इंजेक्ट किया गया था और स्थान बहुत खास था, आपके गुर्दे में। इंजेक्शन के माध्यम से झाओ टिंगटिंग खाली दिख रहे थे और अचानक उन्होंने पुकारा, यह सही है। मुझे याद है कि इस स्त्री रोग संबंधी बीमारी के कारण मैं अस्पताल में इलाज के लिए गई थी। इसके इलाज के लिए मुझे दवा का इंजेक्शन लगाया गया था। मुझे मत बताओ कि मेरे शरीर के अंदर जो टॉक्सिन्स थे वो इसलिए थे क्योंकि धनुष भौचक्का रह गया। तुम्हारा मतलब है कि अस्पताल इस समस्या का कारण है या वह डॉक्टर था? मुझे नहीं पता, झाओ टिंगटिंग ने अपना सिर हिला दिया। एक पल के लिए सोचने के बाद धनुष ने कहा, हालांकि मैंने आपके शरीर से विषाक्त पदार्थों को पहले ही निकाल दिया है, आप फिलहाल इस जगह को नहीं छोड़ सकते। मैं बाद में अन्य रोगियों का इलाज करने जाऊंगा और आपको यहाँ इंतजार करना होगा। साथ ही आपकी स्थिति बहुत खास है, इसलिए मुझे स्टेट स्पेशल ब्यूरो को इसकी रिपोर्ट करने की आवश्यकता है। इस मामले की स्पष्ट रूप से जांच करने के लिए कुछ लोगों को आपसे बाद में संपर्क करना चाहिए। उनके साथ अच्छी तरह से सहयोग करना सुनिश्चित करें। करूंगा, झाओ टिंगटिंग ने गंभीरता से सिर हिलाया। धनुष फिर दरवाजे पर गया और खटखटाया। इसके बाद दरवाजा बाहर से खोला गया। इस बार यह न केवल बाहर के कर्मचारी थे, बल्कि अपने बायोहाजर्ड सुरक्षात्मक सूट में वेई शियाकिंग भी थे। यह कैसा था? दिव्य डॉक्टर टैंग धनुष को बाहर आते देख तुरंत घबराए हुए वेई शियाकिंग से पूछा। मैंने झाओ टिंगटिंग के शरीर के अंदर के विषाक्त पदार्थों को निकाल दिया है, तांग जिउ ने सिर हिलाया और कहा। विषाक्त पदार्थ बहुत विशेष, अत्यधिक संक्रामक हैं और मजबूत संचरण शक्ति रखते हैं।
यह रक्त के लिए अत्यधिक संक्रामक है और लार के माध्यम से दूसरों को संक्रमित कर सकता है, जबकि श्वसन संक्रमण अगले क्रम में है। हालाँकि ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यह बहुत कम संभावना है कि संक्रमित व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को फिर से संक्रमित करेगा, क्योंकि विष की मात्रा बहुत कम है। निदेशक वेई, मेरे पास ये दो चीनी मिट्टी के फूलदान हैं, जिनमें विष और इसका गैसीय पदार्थ होता है। कृपया उन्हें संस्थान के शोधकर्ताओं को भेजें। उन पर एक साथ शोध करने के लिए अधिक विशेषज्ञों को ढूंढना सबसे अच्छा है। वैसे भी मुझे अब अन्य संक्रमित लोगों का इलाज करना चाहिए। शिव की टिप्पणी से वेई शियाकिंग हैरान रह गए। अनुसंधान संस्थान में बहुत सारे विशेषज्ञ, वायरोलॉजिस्ट और चिकित्सा पेशे के प्रोफेसर आए थे और अभी भी दो दिनों से अधिक समय तक बिना किसी परिणाम के प्रयोगशाला में इसका शोध कर रहे थे। फिर भी धनुष जो अभी अभी आया था, उसने अप्रत्याशित रूप से वायरस वाहक को ठीक कर दिया था, संक्रमण का स्रोत। इसके अलावा उसने विष और उसके गैसीय पदार्थ के नमूने भी लिए। महान महान, यह आपका बहुत श्रमसाध्य कार्य है, दिव्य डॉक्टर टैंग। मैं इन दोनों बोतलों को तुरंत प्रयोगशाला भेजूँगा, वेई शियाकिंग ने उत्साह से उत्तर दिया। धनुष ने वेई शियाकिंग के जाने के साथ साथ अन्य संक्रमित लोगों का इलाज करने की जल्दी नहीं की और विशेष ब्यूरो से लियू चांगशी को कॉल करने के लिए अपना मोबाइल फोन निकाला। उन्होंने उसे वायरस अनुसंधान संस्थान के साथ साथ अपने अनुमानों के सामने आने वाली समस्या के बारे में बताया और फिर जोर देकर कहा कि वह समस्या की जाँच के लिए उसे छोड़ देंगे। बीजिंग का झाओ परिवार पूरे देश में बहुत प्रसिद्ध था और उनके पास सशस्त्र बल के संबंध में कमजोर होने के बावजूद उनके परिवार के बहुत से सदस्य राजनेता के रूप में थे। बस विभिन्न प्रांतों के शीर्ष अधिकारियों को झाओ परिवार से कम से कम दो सदस्य कहा जा सकता है, जबकि दूसरे कमांड और तीसरे रिंग ऑफ अथॉरिटी में दो बार संख्या हो सकती है। इसलिए झाओ परिवार के पास वास्तव में पर्याप्त शक्ति थी। झाओ किंगफेंग झाओ परिवार के वर्तमान प्रमुख का दूसरा बेटा था और अब राजधानी में एक महत्वपूर्ण विभाग में एक अधिकारी के रूप में सेवा कर रहा था। घर से अपने पिता का फोन आने के बाद वह बस लकवाग्रस्त हो गया था। हालाँकि वह जानता था कि उसका अनमोल बेटा साहसी और बहादुर है और मुसीबतों को उठाना पसंद करता है, उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि वह इस हद तक दुस्साहसी होगा। वह जानता था कि नेशनल वायरस रिसर्च इंस्टीट्यूट किस तरह का स्थान है, देश के लिए बहुत महत्व का एक विशेष संस्थान, सेना में हथियार अनुसंधान आधार के बराबर। राष्ट्रीय राजमार्ग पर वायरस अनुसंधान संस्थान से कुछ किलोमीटर दूर दो ऑडी कार तेजी से उक्त संस्थान की ओर जा रही थी। दूसरी कार की पिछली सीट पर झाओ किंगफेंग राख और गुस्से में दिख रहे थे, क्योंकि उनकी आँखों में आग की लपटें चमक रही थीं। एक बिना तराशा हुआ जेड वास्तव में बेकार है। वह सोचता रहा कि अपने बेटे के प्रति उसके कमजोर रवैये ने वस्तुतः उसे एक टाइम बम बना दिया है। मान लिया कि इस घटना को एक निर्धारित कीमत चुकाकर सुलझाया जा सकता है, लेकिन उन्हें यकीन नहीं था कि उनका बेटा भविष्य में कब और मुसीबतें खड़ी करेगा। अंगूठी अंगूठी अंगूठी। उसका मोबाइल फोन बज उठा और झाओ किंगफेंग ने तुरंत इसका जवाब दिया। उसके ठीक बाद उसकी अभिव्यक्ति बहुत बदल गई, अविश्वास के एक फटने से उसकी आँखें भर गईं, उसने अपनी बंदूक निकाल दी। और इसका उद्देश्य वायरस अनुसंधान संस्थान के निदेशक वी शिकिंग थे।
एक फ्लैश में उसके दिल में एक निराशा का भाव फूट पड़ा। वे शियाकिंग को गोली मारने के परिणामों से पूरी तरह वाकिफ थे। इसका मतलब था कि उनके बेटे के लिए बचने का कोई रास्ता नहीं था, वह इस बार बर्बाद हो गया था। मेरा आदेश मानो। झाओ युंडी के हाथ से बंदूक छीन लो और उसे तुरंत वापस ले जाओ, गहरी सांस लेने के बाद झाओ किंगफेंग ज़ोर से चिल्लाया। हम पहले ही वायरस अनुसंधान संस्थान छोड़ चुके हैं, जबकि झाओ युंडी धनुष और वेई शियाकिंग के साथ अंदर गए थे। हम अंदर नहीं जा सकते, इसलिए हम अभी वापस जा सकते हैं, फ़ोन पर आवाज़ से जवाब आया। वह क्या है? झाओ किंगफेंग शब्दों के लिए स्तब्ध था, दूसरे पक्ष की रिपोर्ट से हैरान और हतप्रभ था। चूँकि उनके बेटे ने वेई शियाकिंग को गोली मार दी थी, क्या वेई शियाकिंग को मरना नहीं चाहिए या कम से कम घायल होना चाहिए? बस कैसे? कुछ मिनटों के बाद झाओ किंगफेंग के दिमाग में जो पहेली थी, वह आखिरकार सुलझ गई। धनुष के अधीन अपने बेटे की बर्बरतापूर्ण पिटाई ने न केवल उसे क्रोधित किया, बल्कि उसे अंदर से कृतज्ञ और आनंदित महसूस कराया। उसने उसे पीटा, इस प्रकार दूसरों को बचाया। धनुष ने अपने बेटे को उसके किए के लिए थप्पड़ मारा और एक भयानक आपदा की ज़िम्मेदारी ली, एक ऐसा कार्य जिसके लिए झाओ किंगफेंग आभारी महसूस नहीं कर सकता था। उनकी विशेष पहचान के साथ उन्हें बाहर निरीक्षण के बाद वायरस अनुसंधान संस्थान में प्रवेश करने के लिए हरी झंडी देने का आदेश पारित किया गया था। जैसे ही कारें क्वारंटाइन क्षेत्र के बाहर चौक की ओर बढ़ी, झाओ किंगफेंग ने जल्दी और ज़बरदस्ती कार का दरवाज़ा खोला और झाओ युंडी की ओर दौड़ पड़े। हालाँकि बाद वाले का चेहरा पहले से ही सूजा हुआ था और धनुष के थप्पड़ के कारण लाल हो गया था। झाओ किंगफेंग के पास रत्ती भर भी दया नहीं थी और न ही परेशानी थी क्योंकि वह इसके बजाय अधिक गुस्से में था। पापा पिए। एक दर्जन थप्पड़ मारने के बाद झाओ किंगफेंग ने अपना पूरा गुस्सा निकाल दिया और अंत में रुक गया। उसने अपने बेटे को नीचे धकेल दिया, उसे घूर कर देखा और गालियों की बौछार कर दी, अगर मुझे पहले पता होता कि मैं तुम्हारे जैसे गधे को जन्म दूँगा तो मैं तुम्हें पहले ही तुम्हारी माँ के गर्भ से निकाल देता। आपने झाओ परिवार को पूरी तरह से बदनाम कर दिया है। मैं इस शर्म को कैसे ढकना चाहता हूँ? तुम कमबख्त बेवकूफ़ हो, क्या तुम्हारे पास सुअर या भेड़ का दिमाग है है ना? युंडे ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि उनके पिता यहाँ पहुँचने के बाद एक सेकंड भी बर्बाद किए बिना पागलों की तरह उन पर टूट पड़ेंगे, इससे भी ज़्यादा वह चिल्लाएँगे और उन्हें कोसेंगे। धनुष द्वारा उसके चेहरे पर पागलों की तरह थप्पड़ मारे जाने के बाद वह पहले से ही अंदर से काफ़ी गुस्से में था, और अब जबकि उसके पिता भी केवल उसे थप्पड़ मारने के लिए पहुँचे तो वह गुस्से से पागल हो गया, तुमने मुझे किस लिए मारा? आपको क्या अधिकार है? क्या यह इसलिए है क्योंकि आप मेरे पिता हैं और सिर्फ़ इसलिए कि आपको लगता है कि मैंने झाओ परिवार की बदनामी की है? क्या आपने मुझसे पूछा है और मेरे मूल इरादे के बारे में सोचा है? आपको क्या लगता है कि मैंने ऐसा किसके लिए किया? यह मेरी बहन, आपकी बेटी, आपकी अपनी जैविक बेटी के लिए है। झाओ किंगफेंग ने अपनी मुट्ठी बाँध ली। यद्यपि वह अपने बेटे की उपस्थिति को देखकर थोड़ा असहज और व्यथित महसूस कर रहा था, फिर भी उसने अपने दिल को कठोर कर लिया और दौड़ते हुए कई सुरक्षा गार्डों से चिल्लाया, इसे मारो। उसे इतनी ज़ोर से मारो कि वह इस पाठ को नहीं भूलेगा। मुझे नहीं लगता कि उसे अपनी गलती का एहसास है।
हे, तुम किस लिए भटक रहे हो? उसे हराओ। पहरेदारों ने निराश नजरों का आदान प्रदान किया। झाओ किंगफेंग के ठंडे आदेश को सुनने के बाद वे केवल असहाय अभिव्यक्ति कर सकते थे और झाओ युंडी की ओर मुक्के की एक श्रृंखला भेज सकते थे। बेशक चूंकि वे सभी अच्छे मार्शल बल के विशेषज्ञ थे, उन्होंने झाओ युंडी की मांसपेशियों और हड्डियों को चोट नहीं पहुंचाई, भले ही साथी को दर्द हो रहा था और चोट लग रही थी। अब मुझे बताओ, क्या तुम्हें एहसास हुआ कि तुम्हारी गलती क्या है? गुस्से में झाओ किंगफेंग से पूछा। झाओ युंडी ने अपनी गर्दन घुमाई और चिल्लाया, नहीं, मैं बिल्कुल भी गलत नहीं हूं। बम। झाओ किंगफेंग ने उसे लात मारी और फिर से चिल्लाया, इसे पीटते रहो। अगर वह मर भी जाता है तो भी मैं जिम्मेदारी लूंगा। उसके जैसा संकट रखने से केवल बड़ी मुसीबतें आएंगी और झाओ परिवार पर अभी या बाद में सीधे आपदाएं आएंगी। इसके बाद जो हुआ वह शक्तिशाली घूंसे की एक और श्रृंखला थी। अभी के बारे में कैसे? क्या तुम्हें अपनी गलती का एहसास हुआ? झाओ किंगफेंग ने भारी स्वर में पूछा। नहीं, झाओ युंडी दर्द से दांत पीसते हुए चिल्लाया। तुम में हिम्मत है, एह, झाओ किंगफेंग ने उसे थम्स अप दिया और एक लंबी सांस ली। फिर आप मेरी अगली चाल का स्वाद चखेंगे। उसे परिवार के घर वापस लाओ। मैं पहले उसे झाओ परिवार के सजा नियमों के तहत सजा दूंगी। उसे अंधेरे कमरे में फेंक दो और उसे वहीं बंद कर दो। क्या अब आप अपनी गलती मानते हैं? यदि आप नहीं करते हैं तो आप मरने तक अंधेरे कमरे में रहेंगे। युंडी की आंखों में एक भयावह अभिव्यक्ति देखी जा सकती थी। झाओ परिवार के अंधेरे कमरे का निर्माण सेना में गुप्त निरोध कक्ष के अनुसार किया गया था, जिसमें सेना के एकांत कारावास कक्ष से भी छोटा और संकरा स्थान था। जब वह छोटा था तो उसे कई बार उस अंधेरे कमरे में बंद कर दिया गया था, लेकिन जितना समय उसने वहां बिताया वह अधिक से अधिक एक दिन का था। निश्चित रूप से वह अतीत में इस तरह की सजा पाकर भी बहुत हताश था। वह अंधेरा कमरा उसकी नजरों में किसी के रहने की जगह बिल्कुल नहीं था। वहां कुछ घंटे रहने के बाद भी वह मुश्किल से रुक पाता था और एक दिन उसकी सीमा से लगभग उड़ ही जाता था। उसने महसूस किया कि अगर उसे वहां बंद कर दिया गया तो वह तीन से पांच दिनों के बाद निश्चित रूप से गिर जाएगा और संभवतः आत्महत्या भी कर लेगा। नहीं, मैं इसे स्वीकार करता हूं। मैं अपनी गलती मानता हूं। मेरी हरकतें वास्तव में लापरवाह थीं, जिसे मैं स्वीकार करता हूं, लेकिन यह सब बहन की खातिर है क्योंकि आप उसके बारे में उसके पिता के रूप में बिल्कुल भी परवाह नहीं करते हैं। अगर मैंने उसकी देखभाल नहीं की तो वह यहीं मर जाएगी। अंदर झाओ किंगफेंग ने गहरी सांस ली। वे अपने इस बेटे से निराश थे। परमेश्वर के लिए अपने स्वभाव को देखते हुए वह संभवतः अपनी बेटी की परवाह कैसे नहीं कर सकता था। वास्तव में उन्होंने पहले ही वेई शियाकिंग को एक फोन कॉल कर दिया था और बाद में उन्हें गारंटी के शब्द भी मिले थे कि वह अपनी बेटी के इलाज के लिए हर संभव कोशिश करेंगे। लेकिन अब यह दुस्साहसी निकम्मा बेटा एक ऐसा उपद्रव था। यदि यह वेई शिकिंग की उपस्थिति के लिए नहीं होता तो वह शायद पहले ही एक छेद खोद चुका होता और शर्म और शर्मिंदगी के कारण खुद को अंदर दबा लेता। सभी पिताओं को अपने बेटों से बहुत उम्मीदें होती हैं, वे जीवन में उनके सफल होने की लालसा रखते हैं।
लेकिन इस समय उसके मन में ऐसे उदास विचार नहीं थे, बल्कि वह केवल यही चाहता था कि उसका अपना पुत्र कीट न बने। झाओ किंगफेंग ने फिर सुरक्षा गार्डों की तरफ हाथ हिलाया। उसकी दृष्टि फिर पास के चेन टोंग पर चली गई और पूछने से पहले एक पल के लिए झिझकी, यंग मैन you are. इस समय चेन टोंग कुछ घबराया हुआ था। चूंकि वह जानता था कि झाओ युंडी झाओ टिंगटिंग का जैविक भाई था, इसलिए वह उसके करीब जाना चाहता था। लेकिन अब वह और अधिक घबराया हुआ था क्योंकि झाओ किंगफेंग भी आ गया था। यहाँ तक कि सास-ससुर को देखकर बहुओं को भी बदसूरत दिखने का एहसास होता था। नमस्ते चाचा, मैं चेन टोंग हूँ और टैंग शिव मेरा ग्रैंड मास्टर है। इस उत्तर से झाओ किंगफेंग का चेहरा खाली हो गया, क्योंकि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि धनुष का एक भव्य शिष्य भी होगा। एक क्षण झिझकने के बाद उसने उत्सुकता से पूछा, फिर तुम्हारे पिता हैं? मेरे पिता चेन झिझोंग हैं, हमारे पारिवारिक व्यवसाय के मालिक हैं, एंडलेस सदाचार फार्मास्यूटिकल, चेन टोंग ने एक ईमानदार जवाब दिया। झाओ किंगफेंग अचानक समझ गए, क्योंकि उन्होंने तांग जिउ के बारे में भी कई बातें सीखी थीं और स्वाभाविक रूप से जानते थे कि बाद वाले के कई शिष्य थे, जिनमें से एंडलेस सदाचार फार्मास्यूटिकल के चेन झिझोंग उनमें से एक थे। उसने जवाब में सिर हिलाया और फिर से पूछने से पहले उसने चेन टोंग को ध्यान से देखा, तुम यहाँ आए धनुष के साथ? वास्तव में मैं ही था जिसने ग्रैंड मास्टर को आमंत्रित किया था, चेन टोंग ने कहा। मैं, आपकी बेटी और मैं विदेशी साथी छात्र हैं और और झाओ किंगफेंग ने खाली देखा और आश्चर्यचकित होकर पूछा, और क्या? आपके और मेरी बेटी के बीच वास्तव में क्या है? थोड़ा अजीब लग रहा था। चेन टोंग ने अभी भी सिर हिलाया और जवाब दिया, अंकल झाओ, मुझे वास्तव में झाओ टिंगटिंग पसंद हैं। और इस बार हमारी विदेश से वापसी इसलिए है क्योंकि मैं आपके और मौसी से मिलने की तैयारी कर रहा हूं। मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि हम इस मामले का सामना करेंगे। एक पल में झाओ किंगफेंग के लिए सब कुछ स्पष्ट हो गया। कोई आश्चर्य नहीं कि उनकी बेटी ने कहा कि वह देश लौटने से पहले उन्हें एक सुखद आश्चर्य देगी। पता चला कि वह अपने प्रेमी को घर लाने जा रही थी। उसने चेन टोंग के प्रति घृणा महसूस नहीं की और यहां तक कि संतुष्ट और खुश भी महसूस किया। हालांकि झाओ परिवार प्रमुख था और उसके पास बहुत सारी संपत्ति थी, हाउस ऑफ चेन भी बुरा नहीं था, क्योंकि चेन झिझोंग की एंडलेस वर्च्यूज फार्मास्यूटिकल चीन की एक प्रमुख प्रमुख दवा कंपनी थी। इसके अलावा चेन टोंग ने अपनी बेटी के साथ रहने का फैसला किया जब उस पर संकट आया और यहां तक कि अपने ग्रैंड मास्टर धनुष को बीजिंग आने के लिए कहा। यह इस बात का पर्याप्त प्रमाण था कि वह वास्तव में अपनी बेटी की परवाह करता था। अगर टिंगटिंग सुरक्षित रूप से इस क्लेश से बच सकती है तो मैं उससे कहूंगी कि तुम्हें हमारे घर आने के लिए लाए। थोड़ी देर चुप रहने के बाद झाओ किंगफेंग ने चेन टोंग के कंधे को थपथपाया और आह भरी। थोड़ा स्तब्ध और हैरान एक सुखद आश्चर्य अभिव्यक्ति फिर चेन टोंग के चेहरे पर आ गई। वह जितना बुद्धिमान था, झाओ किंगफेंग के शब्दों से वह बता सकता था कि उसके भावी ससुर ने उसे पहले ही स्वीकार कर लिया था। धन्यवाद अंकल झाओ, मुझे पूरा विश्वास है कि टिंगटिंग ठीक हो जाएगी। झाओ किंगफेंग ने जवाब में सिर हिलाया। वह बाहर इंतजार कर रहा था। सबसे पहले वह अपनी बेटी की विशिष्ट परिस्थितियों का पता लगाने के लिए यहाँ आया था और दूसरी बात, उसे वेई शियाकिंग से माफी मांगनी थी और धनुष के प्रति अपना आभार व्यक्त करना था।
दो घंटे बाद धनुष अपने साथ आए कर्मचारियों के साथ संगरोध क्षेत्र के दरवाजे से बाहर आया, जबकि वेई शियाकिंग ने भी लगभग उसी समय जल्दबाजी में उसका पीछा किया। माफी मांगते हुए और आभार व्यक्त करते हुए झाओ किंगफेंग ने जिम्मेदारी ली और एक बहुत ही ईमानदार रवैया प्रदर्शित किया। वेई शियाकिंग द्वारा क्षमा दिए जाने के बाद उन्होंने पूछा, धनुष, अब मेरी बेटी कैसी है? चिंता मत करो, तांग जिउ हल्के से मुस्कुराया। आगे की निगरानी के लिए उसे अभी भी दो दिन यहाँ रहने की जरूरत है, लेकिन अगर इन दो दिनों में उसके शरीर में कोई अप्रत्याशित बदलाव नहीं आता है तो वह यहाँ से जा सकती है। किंगफेंग के चेहरे पर एक हैरान कर देने वाली अभिव्यक्ति थी, क्योंकि वह खाली नजरों से देख रहा था। ऐसा इसलिए था क्योंकि इस महामारी के मामले में पहली मरीज उनकी बेटी थी और उन्होंने व्यक्तिगत रूप से बीजिंग के कई बड़े अस्पतालों से मेडिकल प्रोफेसरों की तलाश की और उन्हें मदद करने की सिफारिश की। अभी कुछ ही घंटे पहले उन्होंने उन प्रोफेसरों को भी बुलाया और जाना कि उनकी कोई खास प्रगति नहीं हुई है और वे इस महामारी के बारे में कुछ नहीं कर सकते। कैसे? अचानक यह कैसे ठीक हो सकता है? हालांकि वेई शियाकिंग ने कहा कि उन्होंने पहले ही झाओ युंडी को माफ कर दिया है, फिर भी वह खुद इससे पूरी तरह से उबर नहीं पाए हैं। झाओ किंगफेंग की हैरान करने वाली अभिव्यक्ति को देखने के बाद उन्होंने न तो नमकीन और न ही हल्का टिप्पणी की। मी तांग को चीन में एक चमत्कारी डॉक्टर के रूप में जाना जाता है, इसलिए स्वाभाविक रूप से उसके पास एक दिव्य डॉक्टर की क्षमता भी है। उसके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, क्योंकि उसके हाथ का एक स्पर्श ही किसी बीमारी को आसानी से गायब करने के लिए काफी है। किंगफेंग के दिल में सम्मान की गहरी भावना तुरंत प्रकट हुई। उन्होंने सुना कि धनुष की चिकित्सा विशेषज्ञता उत्कृष्ट थी और उन्होंने इस बार इसे देखा। जिस संक्रामक रोग के बारे में चिकित्सा विशेषज्ञ और प्रोफेसर असहाय थे, उसे धनुष द्वारा आसानी से हल किया जा सकता था। तथ्य यह है कि उनकी क्षमता उनके ऊपर आसमान थी। धनुष, मैं इस कृपा के लिए कोई आभारी शब्द नहीं कहूंगा, लेकिन अगर आपको कभी भी मेरी क्षमता के क्षेत्र में किसी चीज की आवश्यकता हो तो बेझिझक इस झाओ किंगफेंग को कॉल करें। आसानी से किसी से वादा नहीं करने के बावजूद झाओ किंगफेंग ने इस समय पूरी गंभीरता के साथ प्रतिज्ञा की। मेरे पास एक डॉक्टर की पहचान है, इसलिए यह मेरा कर्तव्य और जिम्मेदारी है कि मैं अपना काम करूं। इसके अलावा मेरे एक ग्रैंड शिष्य का मिस झाओ के साथ बहुत करीबी रिश्ता है। चूंकि मेरे पास क्षमता है, इसलिए यह स्वाभाविक है कि मैं अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करूं। अपने बेटे को बगल में देखकर, जो पहचान से परे था और भारी पड़ गया था, झाओ किंगफेंग ने अंदर कड़वाहट महसूस की। धनुष अपने निकम्मे बेटे से कुछ साल छोटा था, फिर भी वह न केवल प्रतिभाशाली और आकर्षक था, बल्कि उद्यम महानता के लिए एक बहुत मजबूत पूंजी भी रखता था, और यह कहने की जरूरत नहीं थी कि उसके पास कुशल और शक्तिशाली व्यक्तिगत क्षमताएं भी थीं। यदि दोनों की तुलना की जाए, धनुष बादलों के ऊपर उड़ने वाले एक सुनहरे अजगर के समान था, जबकि उसके बेटे को केवल गड्ढे में मिट्टी के रूप में माना जा सकता था। वे वास्तव में दुनिया से अलग हैं।
झो किंगफेंग ने अंदर आह भरी और फिर कहा, धनुष, अभी भी कुछ चीजें हैं जो मुझे करने की जरूरत है, इसलिए मैं अब यहाँ नहीं रहूंगा। कृपया किसी और दिन मेरे घर ड्रिंक के लिए आना। अगर समय हो तो मैं अंकल झाओ से मिलूंगा। तांग जिउ ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया। झाओ किंगफेंग ने छोड़ दिया और झाओ युंडी को ले गया, जिसने एक जटिल अभिव्यक्ति पहनी थी। हालांकि बाद वाले को धनुष ने बुरी तरह पीटा था, आखिरकार उसकी बहन को उसके द्वारा बचा लिया गया था। यह उस तरह का अनुग्रह था जिसे वह कभी नहीं बदल पाएंगे। वे शियाकिंग ने दो कारों को छोड़ते हुए पीछे मुड़कर देखा और प्रशंसा के साथ धनुष की ओर मुड़ते हुए कहा, दिव्य डॉक्टर टैंग, मैंने पहले ही सब कुछ व्यवस्थित कर लिया है। चिकित्सा विशेषज्ञ और प्रोफेसर आपसे मिलना चाहते हैं। तुमने जो किया उससे उनकी सच्ची प्रशंसा हुई है। मैं उन्हें नहीं देखूंगा क्योंकि वे सभी पश्चिमी चिकित्सा विज्ञान के विशेषज्ञ होने चाहिए, जबकि मैं एक चीनी हूं। तांग जिउ ने अपना सिर हिलाया। इस मामले के संबंध में चीनी और पश्चिमी से महत्वपूर्ण अर्थ सेब की तुलना सीप से करने जैसा है। वैसे भी निर्देशक वेई, मेरी चाची ने मुझे पहले ही कुछ और करने के लिए कहा है, इसलिए मैं पहले अपनी छुट्टी लूंगा। वेई शियाकिंग ने अचानक सिर हिलाया, दिव्य डॉक्टर टैंग, क्या आप चेन टोंग को रहने दे सकते हैं? वह चेन टोंग को देखने से पहले धनुष एक सेकंड के लिए खाली दिख रहा था। एक पल के लिए सोचने के बाद चेन टोंग ने सिर हिलाया और कहा, ग्रैंड मास्टर, मैं यहाँ रहूंगा क्योंकि डायरेक्टर वेई अभी भी मेरे बारे में राहत महसूस नहीं कर रहे हैं। हालांकि मैं टिंगटिंग के साथ रहना चाहता हूं। अपने विचारों को उजागर करने के कारण वेई शियाकिंग अजीब लगने लगे। चेन टोंग के अनुरोध को सुनने के बाद वह तुरंत बोला, कोई बात नहीं। झाओ टिंगटिंग अपने कमरे में अकेली हैं। मैं तुम्हारे लिए उसी कमरे में रहने की व्यवस्था करूंगा जिसमें वह रहती है। यह देखते हुए कि चेन टोंग ने पहले ही निर्णय ले लिया था, धनुष ने और कुछ नहीं कहा। चेन टोंग की कार पर वायरस अनुसंधान संस्थान से दूर जाने के बाद वह सीधे तांग परिवार के पैतृक निवास की ओर चल पड़े। उन्हें जो आश्चर्य हुआ वह यह था कि उनके दादा तांग गोशेंग, जो शायद ही कभी बाहर जाते थे, आज वास्तव में बाहर थे और यहाँ तक कि उनकी दादी को भी नहीं पता था कि उनके दादाजी कहाँ गए थे। धनुष तब अपनी दादी के साथ अपने पैतृक घर गया। फिर उसने टैंग वेई को बुलाया और उससे पता चला कि वह बाहर अपने दोस्तों के साथ चर्चा कर रहा था। टैंग जिउ ने उसे फिर से परेशान नहीं किया, बल्कि वह जैसा चाहता था वैसा ही घूमने चला गया। वह नहीं जानता था कि आज जो हुआ वह तेजी से बाहर फैल रहा था। हर कोई, चाहे वह प्रमुख परिवारों के बुजुर्ग हों या बीजिंग में रेशम पैंट समुदाय, सभी आज उसकी सराहना कर रहे थे। कांडे क्लब। यह बीजिंग का एक अपस्केल क्लब था, यहाँ तक कि अरबपतियों के वंशजों को भी इसके दरवाजों से गुजरना मुश्किल लगता था। इसके सदस्यों की कुल संख्या 200 से कम थी, जिनमें से प्रत्येक के पास महत्वपूर्ण शक्ति और प्रभाव था। आउटडोर स्विमिंग पूल के अंदर गर्म पानी की सफेद धुंध गूंज रही थी क्योंकि स्विमसूट में दो युवा सुंदर बिकनी लड़कियों के एक समूह से घिरे हुए थे, जो रेड वाइन पी रहे थे, सिगार पी रहे थे और बिकनी लड़कियों के कंधे की मालिश का आनंद ले रहे थे। तांग वेई, कृपया मेरे प्रस्ताव पर अच्छी तरह से विचार करें। इस व्यवसाय में केवल थोड़ी पूंजी की आवश्यकता होती है, फिर भी लाभ बहुत बड़ा होता है।
यह एक ऐसा अवसर है जो दो बार नहीं आएगा, किन शाओयांग ने कहा, जो भेंगी आँखों के साथ सहज दिख रहे थे। टैंग वेई की अभिव्यक्ति कुछ गंभीर थी और आकर्षक युवतियों से घिरे होने के बावजूद उन्होंने इसका ज्यादा आनंद नहीं लिया। किन शाओयांग उसे अपने करीब लाना चाहता था, लेकिन दो टूक शब्दों में कहें तो वह सिर्फ अपने परिवार के संसाधनों का उपयोग करना चाहता था। याओ परिवार ढह गया था और तांग परिवार द्वारा उजागर की गई ताकत ने आखिरकार सभी परिवारों को यह एहसास कराया कि भले ही तांग परिवार इन सभी वर्षों में गिरावट में रहा हो, लेकिन वे नहीं जानते थे कि वे वास्तव में कितने शक्तिशाली थे। इस परिवार को घरेलू प्रमुख परिवारों में शीर्ष पांच में कहा जा सकता है। इसलिए अपने परिवार के उत्थान के साथ साथ तांग वेई की राजधानी में वंशजों के समूह के बीच स्थिति भी बढ़ी। केवल इस आधे महीने में दस से अधिक संतानें हुईं जिन्होंने भेष बदलकर उसे मिलनसार चेहरा और सद्भावना दिखाई। ये लोग केवल उसकी उपस्थिति से एक अवसर का फायदा उठाना चाहते थे, जबकि जो लोग उसके करीब नहीं जा सकते थे, वे सभी अपनी गर्दन फैलाए हुए थे, उत्सुकता से एक चाल चलने की प्रतीक्षा कर रहे थे। इस तरह किन शाओयांग, यह आदमी पहले से ही अमीर था और उसका परिवार और भी ज्यादा। उनके पिता 20 से अधिक वर्षों से रियल एस्टेट विकास व्यवसाय में थे। उन्होंने अपनी मजबूत व्यापारिक समझ, कुशाग्र बुद्धि और योजनाओं के साथ खुद के लिए भाग्य का एक पूरा बर्तन अर्जित किया। उनके परिवार की संपत्ति के साथ जोड़ा गया, जो देश के कई बड़े लॉजिस्टिक व्यवसायों में एक प्रमुख शेयरधारक भी बन गया। कुछ लोगों ने यह भी गणना की कि किन शाओयांग के परिवार की कुल संपत्ति अगर 50 बिलियन से अधिक नहीं है, तो यह शायद उस संख्या से बहुत दूर नहीं है। दुर्भाग्य से किन परिवार में कुछ ही सदस्य थे। किन शाओयांग के खुद के एक चाचा थे, एक काली भेड़, परिवार का उड़ाऊ बेटा जो हमेशा खुद को घिनौने व्यभिचार, शराब पीने, जुआ खेलने और अक्सर वेश्यालय में लिप्त होने में लिप्त रहता था, एक विशिष्ट रेशम पैंट जीवन शैली। सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि अब तक उसकी शादी नहीं हुई थी और उसकी कोई निश्चित गंभीर गर्लफ्रेंड भी नहीं थी। किन शाओयांग दो भाइयों में सबसे छोटे थे। उनके बड़े भाई ने सार्वजनिक सुरक्षा प्रणाली मंत्रालय में अपने पिता के कारण प्रवेश किया, जिन्होंने गुप्त रूप से उनके लिए बाधाओं को हटा दिया। किसी की उम्मीद के विपरीत वह अब वहां समृद्ध हो रहा था, फिर भी कोई नहीं जानता था कि उसका भविष्य क्या होगा। किन शाओयांग बहुत होशियार थे और उन्होंने बचपन से ही राजधानी में एक उत्कृष्ट शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने अपने स्कूल बिरादरी में बीजिंग में वंशजों और युवा उस्तादों के एक समूह के साथ परिचित कराया था और केवल एक विशिष्ट रेशम पैंट का मामूली रवैया था। उन्होंने समाज में प्रवेश करते समय अपने पिता की शैली की नकल की, व्यक्तिगत लाभ के लिए सत्ता में बैठे लोगों के साथ व्यक्तिगत संबंध बनाकर व्यक्तिगत संबंध बनाए। वह उस पहलू में पूर्णता तक पहुंच गया। इस बार तांग वेई को मिलने का कारण यह था कि उसे उम्मीद थी कि वह उसके साथ संबंध स्थापित कर सकता है और विस्तार में तांग परिवार के लिए एक पुल का निर्माण कर सकता है। इसलिए उन्होंने एक मनोरंजन मीडिया कंपनी स्थापित करने के लिए एक संयुक्त उद्यम का प्रस्ताव रखा, जो एक ऑनलाइन साहित्य अनुभाग, खेल विकास, फिल्म और टेलीविजन उत्पादन और उनके विपणन के साथ साथ एक वेब प्रसारण मंच और अन्य प्रकारों को शामिल करने वाली सेवाओं को एकीकृत करता है।
बड़ी मनोरंजन मीडिया कंपनी। कुल निवेश चार अरब युआन था। उनके शेयर प्रस्ताव के अनुसार 200 मिलियन युआन का निवेश करके तांग वेई के पास कंपनी के 30 परसेंट शेयर होंगे, जबकि 3.7 बिलियन युआन के निवेश के साथ उनके पास कंपनी के 70 परसेंट शेयर होंगे। यह कहा जा सकता है कि यह प्रस्ताव पैसे देने से अलग नहीं था। किसी की उम्मीद के विपरीत आप अपनी मेहनत की कमाई शाओयांग का त्याग करने को तैयार हैं। टैंग वेई ने चुपके से राहत की सांस ली क्योंकि उसकी गंभीर अभिव्यक्ति गायब हो गई और उसकी जगह एक चिढ़ाने वाली मुस्कान आ गई। मेरे पास इसके आसपास कोई दूसरा रास्ता नहीं है। किसने मुझे सबसे पहले आपकी जांघ को पकड़ने के लिए मजबूर किया? किन शाओयांग ने अपने कंधों को सिकोड़ते हुए कहा। टैंग वेई ठहाका लगाए बिना नहीं रह सके और फिर कहा, आप इतने सीधे निकले, ए। क्या तुम मुझे आंखों में भी देखोगे अगर मैंने कृत्रिम और पाखंडी काम किया? किन शाओयांग ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। जवाब में एक फीकी मुस्कान दिखाते हुए टैंग वेई ने फिर अपने बगल में सुंदर बिकनी गर्ल द्वारा दिया गया रेड वाइन ग्लास लिया। इसे निगलने के बाद उसने फिर आह भरते हुए कहा, यदि यह तर्क के लिए खड़ा है तो आपका प्रस्ताव महान है और मुझे इसे अस्वीकार नहीं करना चाहिए। लेकिन मेरे छोटे भाई ने मुझसे इस आशा के साथ बात की है कि मैं राजनीति में भाग लूंगा और एक सरकारी अधिकारी बनूंगा। हालांकि मैंने अभी तक पूरी तरह से अपना मन नहीं बनाया है, यह लगभग एक सौदा हो चुका है। जब मैं इस पर स्पष्ट रूप से विचार कर लूंगा तब मैं अपने दादाजी से बात करूंगा। उन्हें बहुत सहयोगी होना चाहिए और इसे मंजूर करना चाहिए। राजनीति और सरकार में भाग ले रहे हैं। किन शाओयांग ने एक पल के लिए खाली देखा और तुरंत अपनी भौहें टेढ़ी कर लीं। वह कानून से अवगत थे कि राजनेताओं को निजी तौर पर व्यापार करने से मना किया गया था। अगर तांग वेई को वास्तव में राजनीतिक क्षेत्र में प्रवेश करना था तो उसकी जांघ पर पकड़ बनाने का अवसर शायद उतना ही अच्छा था जितना पहले ही चला गया। टैंग परिवार के अन्य सदस्य हो सकते हैं, लेकिन टैंग वेई ही उपयुक्त थे। तांग वेई की अभिव्यक्ति अचानक उसके मुंह के कोने पर एक मुस्कान के निशान के रूप में बदल गई। शाओयांग, वह नाइट फिफ्टीन कार आपके गैरेज में आ गई है, है ना? मैंने सुना है कि मेरा यह छोटा भाई कारों को इतना पसंद करता है कि आंटी टैंग मिन ने हाल ही में उसे एक और सीमित संस्करण की लग्जरी स्पोर्ट्स कार उपहार में दी है। उसका छोटा भाई। एक भावपूर्ण अभिव्यक्ति के साथ किन शाओयांग की आंखें अचानक चमक उठीं जैसे उन्हें कुछ एहसास हुआ हो। फिर उसने बिना किसी हिचकिचाहट के उत्तर दिया, यदि तुम्हारे उस भाई को यह पसंद है तो मैं उसे दे दूंगा। लेकिन निश्चित रूप से वह इसे निश्चित रूप से मना कर देगा अगर मैं वह हूं जो उसे इस तरह मुफ्त में दे रहा है। हालांकि टैंग वेई कान से कान लगाकर मुस्कुरा रहा था और उसने कहा, फिर मैं पहले अपने भाई की ओर से आपको धन्यवाद देता हूं। कुछ भी हो, उसने मुझे सिर्फ यह कहते हुए बुलाया कि वह भी राजधानी में है। क्या हम उसे ढूंढने चलें? किन शाओयांग तुरंत खड़े हुए और पूरी गंभीरता के साथ कहा, फिर मैं भाई वेई से मेरी सिफारिश करने के लिए कहना चाहूंगा। धनुष बस मेरी आदर्श है।
आह, ऐसा लगता है कि मेरा यह छोटा भाई बहुत प्रसिद्ध है, तांग वेई ने मुस्कुराते हुए टिप्पणी की। वह प्रसिद्ध से अधिक है, किन शाओयांग ने आह भरते हुए प्रशंसा की, उनका नाम वास्तव में गड़गड़ाहट की तरह है, जो किसी के कान को छेद देता है। आज उसने जो किया उसके आधार पर मुझे डर है कि पूरे देश में सभी रेशम पैंट उसे चुनौती देने के लिए कोई शब्द बोलने की हिम्मत भी नहीं करेंगे। टैंग वेई अवाक रह गए। वह आज दोपहर तक सोता रहा और फिर जब वह उठा तो किन शाओयांग का फोन आया, इस प्रकार यहाँ गाड़ी चला रहा था। आज जो कुछ भी हुआ उससे वह बस बेखबर था। झिझकने के बाद उसने फिर एक भ्रमित भाव से पूछा, धनुष ने आज वास्तव में क्या किया? शाओयांग ने अपने चेहरे पर एक अजीब से भाव के साथ जवाब दिया, क्या आप नहीं जानते कि धनुष ने आज ही झाओ युंडी को रौंद डाला था? ऐसा लगता है कि झाओ युंडी पिटने के बाद सुअर के सिर में बदल गया। उसके पिता के वहां जाने के बाद न केवल उसने धनुष को दोष नहीं दिया, बल्कि उसे धन्यवाद भी दिया और इसे कृतज्ञता के ऋण के रूप में लिया। सीधे शब्दों में कहें तो झाओ किंगफेंग ने धनुष को अपने बेटे के जीवन रक्षक उपकारकर्ता के रूप में माना। युंडी को इस तरह के ऊपर और सीधे तौर पर मारने की हिम्मत करेगा तरीका।